इस स्टोरी की शुरुआत हमारे मेन कैरेक्टर के ड्रीम से होती है, जहाँ पे एक अजीब से माउंटेन के ऊपर एक अजीब टाइप का ब्लैक होल होता है और इसी के साथ उसके चारों ओर एक बड़ा सा फॉर्मेशन होता है। तभी हमारे मेन कैरेक्टर ली यून जिया को कोई पुकार रहा होता है, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, आखिर मुझे कौन बुला रहा है? मैं ग्यूफे यंग, मैं तो पहले ही मर चुका था, लेकिन आखिर ये आवाज कैसी, ये मेमोरीज आखिर ये किसकी है? तभी हम देखते हैं कि वो टीचर उसके ऊपर काफी तेजी से एक चौक को फेंक के मारती है और कह रही होती है, ली यून जियाओ क्या तुम मेरी बातें सुन रहे हो? और इसी के साथ हम देखते हैं कि ली यून की आंखें खुलती है, जहाँ पे वो ये देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है और मनी मन कह रहा होता है, इन सभी मेमोरीज के बेस पर ऐसा लगता है कि ये स्काई मार्शल कैलेंडर का 1033 ईयर है, तो क्या Tiandang माउंटेन में मेरी मौत हुए 15 साल हो चुके हैं और क्या इस बॉडी में मेरा रीबर्थ हुआ है? तभी वो खिड़की से एक बड़े से स्टैचू को देखता है, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, ये स्टैचू ये तो मेरा है। अभी वो टीचर उससे कह रही होती है, ली यून जियाओ क्या तुम मेरी बातें सुन रहे हो? जो आवाज सुनते हुए वो नीचे देखता है, जहाँ पे वो देखता है कि वो एक क्लासरूम पे होता है और वो कह रहा होता है, ये प्लेस क्या मैं सच में रिबॉर्न हुआ हूँ? ये कहती है वो काफी ज्यादा हैरान होता है। तभी वो टीचर उससे कह रही होती है, मेरी सवाल का जवाब दो, एक ऑर्डिनरी जुआन वेपन को रिफाइन करने के लिए आखिर कितने सारे मेथड्स हैं, जल्दी बताओ। और इसी के साथ में बताया जाता है, ये Tianshui Nation की blue jewel academy instructor Luo Yun Chang है, जहाँ पे उसे देखते हुए ली यून मनी मन कह रही होती है, ओह इस गर्ल की बॉडी ये तो काफी ज्यादा अच्छी है और इसी के साथ इसके बाल, अगर वो एक आर्मर पहनती है तो सच में ये कमाल की दिखेगी, जहाँ पे वो एक रेड लोटस एम्प्रेस की तरह लगेगी। लेकिन ये अफसोस की बात है कि वो सिर्फ फोर्थ मार्शल रियल में है और उसे एक लंबा रास्ता तय करना है और इसी के साथ वो उसकी तरफ देख रहा होता है। दूसरी तरफ लू यून को एक अजीब सी फीलिंग महसूस होती है, जहाँ पे वो काफी ज्यादा हैरान होती है और मनी मन कह रही होती है, अभी अभी ये क्या हुआ, मैं फोर्थ मार्शल रियल में हूँ, आखिर एक रेगुलर ब्रेड ने मेरे माइंड को कैसे डिस्टर्ब किया? और इसी के साथ वो उससे कह रही होती है, जल्दी करो और मेरे क्वेश्चन का आंसर दो और जल्दी से बताओ कि यहाँ पे ordinary dark shoulder refining methods कितने टाइप के हैं। इसी के साथ वो मनी मन कह रही होती है, वो हाल ही में एक मैटर में फंस गया है तो इसलिए ऐसा लगता है कि वो डिस्ट्रैक्टेड है। दूसरी तरफ हम ली यून को देखते हैं, जो कि चिल होते हुए कह रहा होता है, क्या बच्चों का सवाल है? और वैसे भी इस तरह का सवाल एक नाइन्थ टियर का रिफाइनर और the pinnacle of the martial world से पूछ रही है, ये कितना ज्यादा बकवास है। और इसी के साथ वो कह रहा होता है, जुआन वेपन रिफाइनिंग इस मेथड के कुल 48 टाइप्स है, जो कि देखते हुए लू यून काफी ज्यादा हैरान होती है। तभी हम देखते हैं कि उसके क्लास के सारे के सारे बच्चे जोरों जोरों से हंसने लगते हैं, जहाँ पे वो लोग कह रहे होते हैं, ऐसा लगता है कि ये सपना देख रहा है, ऐसा लगता है कि उसकी ड्रीम अभी तक नहीं टूटी है या फिर उसके दिमाग का एक तार हिल चुका है। तो और एक लड़का कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि उसने कोई गलत बुक पढ़ लिया हो। तो और एक लड़का कह रहा होता है, सच में ये ली फैमिली का ट्रैश होने के बिल्कुल वर्दी है। वे और एक लड़का अपनी किताब को दिखाते हुए कह रहा होता है, ट्रैश, तुम्हें इस बुक को पढ़ना चाहिए, इसमें क्लियरली ये लिखा है कि इसके ओनली 36 टाइप्स है और इस बुक को मास्टर यांगडी ने लिखा है। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है यांगडी वो कमीना, क्या उसने उस टेल मेथड को भूलने की हिम्मत की है जो यू फे यांग ने डिवाइस किया था? ये सुनते हुए टीचर लुओ काफी ज्यादा हैरान होती है, जहाँ पे वो कह रही होती है कि क्या अभी अभी तुमने क्या कहा। दूसरी तरफ बाकी सारे के सारे स्टूडेंट्स काफी जोरों से हंसने लगते हैं, जहाँ पे वो लोग कह रहे होते हैं ऐसा लगता है कि ये लड़का ये बहुत ही तगड़ा पनिश चाहता है, आखिर ये क्या बकवास कर रहा है। तो दूसरे स्टूडेंट कह रहा होता है मास्टर यांगडी ऐसी गलती कैसे कर सकते हैं जबकि वो मार्शल एम्परर गुफियांग के स्टूडेंट थे। तभी और एक स्टूडेंट कह रही होती है आखिर इस आदमी ने मास्टर यांगडी के बारे में बुरा बोलने की हिम्मत कैसे की है। तभी हम देखते हैं कि टीचर लुओ कह रही होती है बस शांत हो जाओ, जो कि सुनते हुए सभी लोग घबरा जाते हैं। जहाँ पे वो टीचर लुओ कह रही होती है मार्शल एम्परर गुफियांग ना सिर्फ तियानवू कॉन्टिनेंट के थर्ड रैंक्ड वॉरियर थे बल्कि वो एक top notch ninth realm refiner थे। और इसी के साथ वो महिमन कह रही होती है आखिर उसे इसके बारे में कैसे पता चला, जहाँ पे वो टीचर लुओ कह रही होती है और इसी के साथ उन्होंने ट्वेल्व अदर रिफाइनिंग मेथड्स के बारे में भी डिजाइन किया था, जो कि सुनते हुए एक स्टूडेंट कह रहा होता है लेकिन टेक्स्ट बुक में तो ऐसा नहीं लिखा है। तो टीचर लुओ कह रही होती है इन ट्वेल्व मेथड्स को आम लोगों के लिए समझना ये इम्पॉसिबल है, इसी वजह से मास्टर यांगडी ने उसे यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया। इसी के साथ वो लियोन को देख रही होती है, जहाँ पे वो मनीमन कह रही होती है ऐसा कहा जाता है कि लियोन जिया मार्शल आर्ट में कचरा है क्योंकि उसकी मेरिडियन अभी तक ओपन नहीं हुआ है और इसीलिए उसके लिए मार्शल आर्ट में ट्रेनिंग करना ये काफी ज्यादा डिफिकल्ट है, है ना। लेकिन अगर उसे रिफाइनर बनने के लिए ट्रेन किया जाए तो उसका वैल्यू एक मार्शल वॉरियर से कई ज्यादा होगा। और इसी के साथ वो कह रही होती है तुमने बिल्कुल सही जवाब दिया, लेकिन इसके लिए अपने ऊपर इतना ज्यादा गर्व मत करना और मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दो कि आखिर रिफाइनिंग के दौरान स्काई क्रिस्टल सैंड की जरूरत क्यों पड़ती है, और अगर तुम इसका आंसर दे दोगे तो तुम्हें मेरी क्लास को और अटेंड करने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो ये सुनते हुए सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं, जहाँ पे वो लोग कह रहे होते वाह ऐसा लगता है कि टीचर काफी ज्यादा नाराज है। और एक स्टूडेंट कह रहा होता है लेकिन हर कोई जानता है कि जुआन वेपन को रिफाइनिंग करते समय स्काई क्रिस्टल सैंड की जरूरत क्यों पड़ती है, तो आखिर उसने ये क्यों पूछा। तो और एक लड़का कह रहा होता है ये तो बिल्कुल one plus one is equal to two पूछने के बराबर है, है ना। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियोन कह रहा होता है क्रिस्टल सैंड की जरूरत इतनी ज्यादा नहीं होती है, हालांकि इस मेटल की जरूरत इसलिए होती है क्योंकि एवरेज रिफाइनर इसके बिना ठीक तरीके से फ्यूज करने में काबिल नहीं हो पाते हैं। तो सुनते हुए वो टीचर कह रही होती है वाह तुमने काफी अच्छी बात की है, तो फिर मुझे और एक क्वेश्चन का आंसर दो कि आखिर स्काई क्रिस्टल सैंड को जोड़ने के बाद भी कुछ रिफाइनिंग प्रोसेस ये फेल क्यों जाती है। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है स्काई क्रिस्टल सैंड ये एक वाटर एलिमेंट है और बेशक इसका यूज फायर एलिमेंट को रिफाइन करने के लिए यूज नहीं किया जा सकता है, इसी वजह से ऐसा होता है। जो कि देखते हुए वो टीचर और भी ज्यादा हैरान होती है, जहाँ भी वो कह रही होती है तो फिर ठीक है मुझे और एक क्वेश्चन पूछने दो, जब रेड कॉपर शाइनिंग गोल्ड के साथ फ्यूज होता है तब स्काई क्रिस्टल सैंड के इफेक्ट से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है बस स्काई क्रिस्टल सैंड को इम्प्योरिटी के रूप में समझो और उससे छुटकारा पाने के लिए जिसे तुमने रिफाइन किया है उसका यूज करो। ये सुनते हुए टीचर लुओ और भी ज्यादा हैरान होती है, जहाँ भी वो कह रही होती नहीं ऐसा कैसे हो सकता है? और इसमें कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि मैं बार बार फेल क्यों हो रही थी। और इसी के साथ वो मनी मन कह रही होती है, वो इतनी सिंपल बात को समझने में कामयाब रहा। और इसी के साथ वो क्लास से जाते हुए कह रही होती है ली यून जियाओ, क्लास खत्म होने के बाद मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ और अभी के लिए अपनी स्टडी खुद करो। ये कहती है वो वहाँ से भागते हुए चले जाती है, जो कि देखती है वहाँ के स्टूडेंट कह रहे होते हैं तो क्या टीचर लुओ अभी एडवाइस मांग रही थी? दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लियोन आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि अब मुझे क्लास को अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है तो मैं थोड़ा सा इधर उधर घूम लेता हूँ। ये कहते ही वो क्लास से बाहर निकल जाता है, जो कि देखते हुए वहाँ पे एक लेडी कह रही होती है, आज ब्रदर यून के साथ क्या हुआ है? आखिर वो अचानक इतना चालाक कैसे हो गया है? तभी वहाँ पे और एक स्टूडेंट कह रहा होता है, ओए, आखिर तुमने अभी क्या कहा? क्या लियुन जियाओ एल्केमी में एक प्रोडिजी बन सकता है? तो ये सुनते हुए वहाँ पे एक और एक स्टूडेंट कह रहा होता है, एक रिफाइनर बनने के लिए टैलेंट का हिस्सा एक मार्शल आर्टिस्ट के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा है। क्या एक कचरा जो कि मेरिडियन को भी ओपन नहीं कर सकता, क्या वो सच में एल्केमी के रास्ते पर चल सकता है? और ऐसे के साथ वो सभी लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम लियोन को देखते हैं तो कि सिटी के बाहर घूम रहा होता है और वो मनी मन कह रहा होता है, यांगडी, आखिर ये कैसा कॉन्फिडेंस है कि मेरा वो इडियट डिसाइपल यांगडी जो कि इस कंट्री का सबसे बेस्ट रिफाइनर है, उसने ऐसी गलती क्यों की? और ऐसा लगता है कि यांगडी ने शायद वो स्टैचू मेरे लिए बनाया था, कम से कम वो लोगों को रिस्पेक्ट करना तो जानता ही है। खैर पंद्रह साल बाद मैं गुफियांग जो कि लियुन जियाओ के रूप में रीइंकार्नेट हुआ है और अपने स्टैचू को ऐसे देखते हुए ये कुछ अजीब लगता है। और इसी के साथ वो Tianshui nation capital alchemy tower में आ जाता है, जहाँ भी वो कह रहा होता है तो मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। दुख की बात यह है कि मेरी बॉडी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है और इस उम्र में मैंने अपनी मेरिडियन को भी ओपन नहीं की है और जो कोई भी इस बॉडी का पिछला ओनर था वो सच में कूड़ा कचरा था। खैर मैं जो कि अपने पास्ट लाइफ में एक ग्रैंड मास्टर था जो कि मार्शल वर्ल्ड में रैंक थर्ड पे था। खैर मुझे बस अब एक रास्ता खोजने की ज़रूरत है, तो चलो सबसे पहले यांगडी को ढूंढते हैं। मुझे इस बेकार से बॉडी को ठीक करना होगा और उसे ट्रेन करना होगा। ये कहते ही वो आगे बढ़ जाता है, जहाँ पे मनी मन कह रहा होता है, अगर सब कुछ ठीक रहा तो मुझे अपनी सारी की सारी ताकत फिर से हासिल करने में कई साल लग जाएँगे और मेरे पास अपने पिछले लाइफ के एक्सपीरियंस है, तो इसी के साथ मैं इस लाइफ में और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाऊँगा और मैं इस दुनिया के पिनाकल पर पहुँच जाऊँगा। खैर अभी के लिए मेरी बॉडी में सारे के सारे मेरिडियंस ये बंद है, तो सबसे पहले मुझे इसे ओपन करने के लिए यांगडी को ढूंढना होगा और इसके बाद मैं जल्दी ही खुद से अपनी ताकत को फिर से हासिल कर लूँगा। और इसी के साथ वो एल्केमी गिल्ड के तियानशुई नेशनल ब्रांच में एंटर करता है, जहाँ पे उसके सामने एक लेडी आती है जो कि Tianshui nation alchemist guild receptionist Lu Yao होती है, जो कि कह रही होती है एल्केमिस्ट गिल्ड में आपका स्वागत है, बताइए सर मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ। तो ये सुनते हुए लियून कह रहा होता है, प्लीज मुझे माफ करना, लेकिन मैं यहाँ पे यांगडी की तलाश कर रहा हूँ, तो क्या वो यहाँ पे है? तो ये सुनते हुए लियू याओ कह रही होती है, क्या मास्टर यांगडी, क्या आपका मतलब पिछले गिल्ड मास्टर यांगडी से है? तो ये सुनते हुए लियून कह रहा होता है, पिछला गिल्ड मास्टर आपका मतलब क्या है, क्या वो अब यहाँ का गिल्ड मास्टर नहीं है? तो ये सुनते हुए लियू कह रही होती है, मास्टर यांगडी बीस साल पहले यहाँ के गिल्ड मास्टर थे जो कि सुनते हुए ली यून मनी मन कह रहा होता है, ये थोड़ा सा परेशानी भरा लगता है और ओरिजिनली मैं ये चाहता हूँ कि मुझे वो मुझे कुछ पिल्स दे ताकि मैं आसानी से अपने मेरिडियन को ओपन कर पाऊँ, लेकिन अब ऐसा लगता है कि मुझे अपने मेरिडियन को खुद ही ओपन करना होगा। और इसी के साथ वो अपनी पहले की बातों को याद करने लगता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, पूरी मार्शल वर्ल्ड मुझे यानी कि गुफियांग को मार्शल आर्ट्स और एल्केमी का प्रोडिजी कहते थे। मैं सिर्फ एक नाइन्थ ईयर का लेजेंडरी एल्केमिस्ट ही नहीं था, बल्कि मैं एल्केमिस्ट गिल्ड के सेवन एल्डर्स में से एक था और मेरी अचीवमेंट नाइन रियल्म के पिनाकल पर खड़ी थी, जहाँ पे चर्च ने मुझे मिलिट्री ब्रेकर का नाम दे दिया। मैं वर्ल्ड का टॉप एक्सपर्ट था, यहाँ तक कि मेरे स्टूडेंट्स भी मार्शल आर्ट वर्ल्ड में काफी ज्यादा फेमस थे, लेकिन अब मैं बस एक कूड़ा कचरा हूँ। यहाँ तक कि मेरी मेरिडियंस भी बंद है और इसी के साथ ये बॉडी पहले से ही 15 ईयर ओल्ड है और अगर मैंने जल्दी नहीं ओपन करता तो फ्यूचर में अपनी ताकत को हासिल करना ये और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। इसी के साथ वो उस लेडी से कह रहा होता है, खैर ठीक है, क्या मैं एक रिसाइप को लिख सकता हूँ ताकि आप उन मटेरियल्स को ढूंढने में मेरी मदद करो। इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है, सिचुएशन चाहे कुछ भी हो, मेरिडियन को खोलना ये मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात है। दूसरी तरफ वो लेडी उसे एक नोटबुक देती है और कह रही होती है, ठीक है आप इसमें यहाँ पे लिख सकते हो। तभी वहाँ पे एक आदमी आता है जो कि लियू याओ से कह रहा होता है, लियू याओ आखिर तुम किससे बात कर रहे हो, जल्दी करो, मास्टर लियांग तुम्हें ढूंढ रहे हैं। और इसी के साथ में बताया जाता है ये person Tianshui nation alchemy gold alchemist Jia Rong है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियो कह रही होती है, मास्टर जिया रोंग, ये लड़का ये चाहता था कि मैं उसकी कुछ मदद करूं, खैर मैं अभी मास्टर लियांग के पास जाती हूँ। और इसी के साथ वो ली उनसे उस रेसिपी को ले लेती है, जो कि देखते हुए म्यूरोंग कह रहा होता है, चलो मुझे इस रेसिपी को देखने दो। ये कहते ही वो उस रेसिपी को ले लेता है। दूसरी तरफ उसे देखते हुए ली यून मनी मन कह रहा होता है, फर्स्ट ईयर का एल्केमिस्ट, लेकिन वो कुछ कह रहा होता है कि तभी हम देखते हैं कि जिया रोंग उस रेसिपी के पन्ने को मरोड़ देता है और कह रहा होता है, ये कितनी बकवास सी रेसिपी है। ये कहते ही वो सब फेंक देता है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए ली यून काफी ज्यादा गुस्सा होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, मेरे जरिए लिखा गया कोई भी डॉक्यूमेंट ये एक प्राइसलेस ट्रेजर बन जाता है, लेकिन इस बेवकूफ ने इसे एक रद्दी के कागज समझ के फेंक दिया है और ये उसने बहुत ही ज्यादा बुरा किया। अभी हम देखते हैं कि जिया रोंग कह रहा होता है, लियो जल्दी से तुरंत मास्टर लियांग के पास जाओ। ये कहते ही वो भी वहाँ से जाने लगता है और लियोन से कह रहा होता है, ये जगह बच्चों के लिए नहीं है। जो कि सुनते हुए लियोन कहता है, कमीने कहीं के, तुम भाड़ में जाओ, तुम्हें जिया रोंग कहा जाता है, है ना, और इसी के साथ तुम्हें इसी वीक प्रमोट किया गया है, है ना। जो कि सुनते हुए जिया रोंग कह रहा होता है, सभी लोग जानते हैं कि मुझे पाँच दिन पहले प्रमोट किया गया है और जो कि तुम ये जानते हो तो तुम्हें मुझे मास्टर कहना चाहिए। तो लियोन उससे कह रहा होता है, क्या तुम श्योर है कि तुम्हें एक एल्केमिस्ट के रूप में प्रमोट किया गया है? ये सुनते हुए जिया रोंग काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो उससे कह रहा होता है कि क्या तो तुम्हारा मतलब क्या है? तो लियोन उससे कह रहा होता है, तुम्हारी उंगलियां डार्क ग्रे कलर की हो गई है और इसी के साथ ये छिलने लगी है और शायद ये किसी हेल्विन स्टोन के कॉन्ट्रैक्ट में आने की वजह से हुआ है।
जो कि एग्जाम से पहले तुम्हारी एल्केमिक फ्यूजन एबिलिटीज को इंक्रीज करने के लिए था। और तुम्हारी बॉडी से आने वाला ये ब्लड फ्लेम ऑर्चिड का स्मेल ये उस स्टोन के साइड इफेक्ट को रोकने के लिए है, है ना? उसकी बातें सुनते हुए जियारोंग के चेहरे का रंग उड़ जाता है। तभी लियोन उससे कह रहा होता है, यहाँ पर टाइगर सल्फर स्टोन का एक टुकड़ा भी है और इसका मतलब यह है कि तुम एल्केमिक एग्जाम में फर्स्ट मटेरियल के रूप में टाइगर सल्फर स्टोन के साथ एक वेपन बनाना चाहते थे, है ना? तो उसकी बातें सुनते हुए जियारोंग मनीमन कह रहा था क्या आखिर उसे ये सब कैसे पता? और इसी के साथ वो कह रहा होता है, बकवास करना बंद करो। तभी लियोन कह रहा होता है, लेकिन ऐसा लगता है कि तुम सब कुछ नहीं जानते हो। ब्लड फ्लेम स्टोन में एक्चुअली एक पावरफुल साइड इफेक्ट होता है और मुझे यकीन है कि एक्यूपेंचर तुम्हारे माथे, तुम्हारे गर्दन के पिछले हिस्से और तुम्हारी पीठ पर पॉइंट करता है। दोपहर के समय ये काफी ज्यादा कंफर्टेबल होता है, है ना? ये सुनते हुए जियारोंग कांपने लगता है, जहाँ पे लियोन उससे कह रहा होता है, सच में ये एक टैलेंटेड एल्केमिस्ट की बर्बादी है और अगर तुम अपनी लाइफ को प्रिजर्व करना चाहते हो तो तुम्हें अपना दाहिना हाथ काटना होगा और अपने दांतियान को डिस्ट्रॉय करना होगा। तो ये सुनते हुए जियारोंग कह रहा होता है, अपने नाक को पोंछता है और उसे मरोड़ते हुए जियारोंग के सर के ऊपर फेंक देता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, इस डॉक्यूमेंट में जितने भी आइटम्स हैं मैं उसके दस बैच चाहता हूँ और एक बार जब तुम सब कुछ इकट्ठा कर लो तो ब्लू जुएल अकेडमी में आ जाना और ये अच्छे से याद रखना कि मेरा नाम तो क्या रहा होता है। इससे मुझे याद आया, तुम्हारा दाहिना हाथ सिर्फ तीन दिन तक ही रोक सकता है और अगर ज्यादा देर हो जाए तो तुम दोबारा रिफाइन नहीं कर पाओगे। जो कि सुनते हुए जियारोंग काफी ज्यादा घबरा जाता है और वो कह रहा होता है क्या ती, तीन दिन? मैंने तो इनमें से आधी मटेरियल्स के बारे में कभी सुना तक नहीं, आखिर मैं इन सभी को इतनी जल्दी इकट्ठा कैसे करूं? तो लियोन उससे कह रहा होता है, तुम एक चालाक इंसान हो और मुझे यकीन है कि तुम कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लोगे और यूज करने के लिए व्हाइट मून बैम्बू लीफ और गेल वुल्फ जिनसेंग को बदल दो। ये तुम्हारे एक्यूपेंचर पॉइंट को राहत दे सकता है और तुम्हारे दाहिने हाथ को कुछ दिनों तक और होल्ड ऑन करने की इजाजत दे सकता है। वैसे भी तुम्हें मुझसे जिंदा मिलना होगा, है ना? ये कहते ही वो वहाँ से चले जाता है। तभी जियारोंग देखता है कि वहाँ पे एक बड़ी भीड़ लगी है, जो कि देखते हुए वो काफी गुस्सा होता है और मनी मन क्या रहा होता है, ये बच्चा ये ना तो कोई वॉरियर है और ना ही कोई रिफाइनर, आखिर मैं उससे क्यों डर रहा हूँ? ली यून जियाओ, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम एरोगेंट छोटे बच्चे, तुम बस इंतजार करो, जब मुझे कोई सॉल्यूशन मिल जाएगा तो मैं तुम्हारे हजार टुकड़े कर दूंगा। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम मास्टर लियांग को देखते हैं जो कि लू से कह रहा होता है कि क्या तुमने क्या कहा, एक टीनेजर? क्या तुमने अभी कहा कि एक बच्चे ने तुमसे सोल क्रेन रूट और व्हाइट फिनिक्स ड्रैगन लोटस ढूंढने के लिए कहा? तो ये सुनते हुए लियो कह रही होती है हाँ, और उसकी उम्र लगभग पंद्रह सोलह साल थी। इसी के साथ हम देखते हैं कि ये जो आदमी है ये second grade refiner Liang Wen Yu है। यहाँ भी वो कह रहा होता है सोल क्रेन रूट और व्हाइट फिनिक्स ड्रैगन लोटस दोनों ही इंग्रेडिएंट एक वॉरियर के लेवल को बढ़ाने में मदद करता है। हाँ, चेकलिस्ट में क्या क्या था? तो लियो कह रही होती है खैर वहाँ पे सियाही पंख वाला घोस्ट फ्लावर, यामा का सिल्क हेल फ्रूट और कंप्रेस्ड मिल्क, इसी के साथ शिवा का फ्लावर और the bud of wind fairy. ये सुनते हुए मास्टर लियांग काफी ज्यादा हैरान होते हैं, जहाँ पे वो कह रहा होता है क्या उस बच्चे ने तुम्हारे पास कोई कांटेक्ट छोड़ा था? तो लियो कह रहे होते नहीं, नहीं मुझे इसके बारे में नहीं पता। तो ऐसे मास्टर लियांग मैं तीन साल से ज्यादा समय से एल्केमिस्ट गिल में हूँ, लेकिन मैंने कभी भी इन मटेरियल्स के बारे में नहीं सुना है। इसी के साथ वो मनीमन कह रही होती है लॉर्ड लियांग किसी के बारे में इतना ज्यादा सोच रहे हैं, ऐसा लगता है कि उस बच्चे में कुछ तो खास होगा। तो मास्टर लियांग कह रहे होते हैं मैंने इनमें से कुछ के बारे में कभी नहीं सुना, लेकिन मुझे लगता है कि ये मेडिसिन वॉरियर के लेवल को बहुत ही ज्यादा बढ़ा देगी और ये बहुत ही ज्यादा कीमती है। जो कि सुनते हुए लियो भी कह रही होती है कि क्या यहाँ तक कि लॉर्ड लियांग ने भी इसके बारे में कभी नहीं सुना। मास्टर लियांग कह रहे होते हैं अगर इन इंग्रेडिएंट को मिक्स्ड कर दिया जाए तो ये मेरे लिए एक मिस्ट्री होगा और भले ही मैं इसे जानने के बारे में इसमें टाइम लगाऊं, लेकिन फिर भी मैं इसे समझ नहीं पाऊंगा। तो ऐसे अगर वो बच्चा वापस आए तो तुम उसे किसी भी तरह रोक लेना और फिर जल्दी से मुझसे कांटेक्ट करना। दूसरी तरफ हम लियोन को देखते हैं जो कि तियानशुई कंट्री के स्ट्रीट में आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ पे वो मनीवन कह रहा होता है जियारोंग के लिए ये मटेरियल्स को ढूंढना यह सच में काफी ज्यादा डिफिकल्ट है और मैं उस पर ज्यादा डिपेंड नहीं रह सकता, मुझे जल्दी से कोई दूसरा रास्ता ढूंढना होगा। खैर चलो देखते हैं कि ली यून जियाओ के स्टोरेज रिंग में क्या क्या है। और इसी के साथ वो ली यून के स्टोरेज रिंग को एक्टिवेट करता है, जहाँ पे काफी सारे बेकार सामान होते हैं, जो कि कह रहा होता है ये क्या गंदगी है। तभी उसे एक स्वॉर्ड दिखती है, जो कि देखती है वो उसे बाहर निकालता है और कह रहा होता है इस पूरे के पूरे स्टोरेज रूम में बहुत ही मुश्किल से मुझे एक चीज मिली है जो कि थोड़ी सी अच्छी है, the black hilted iron heavy sword, जिसकी वेट 32 केजी है। इसे देख के मुझे अपनी स्टार स्वॉर्ड की याद आती है, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर वो अब कहाँ पे होगा। खैर मैं अपने सेवन मेरिडियन को ओपन करने के लिए इसका यूज करूंगा। और इसी के साथ सीन चेंज होता है, हमें blue jewel academy school gate का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लियून आगे बढ़ रहा होता है और कह रहा होता है अपने युवान एनर्जी को कंडेंसिंग करने के बाद मुझे खुद ब खुद एक वेपन बनाना चाहिए। तभी हम देखते हैं कि अचानक एक पर्सन उसके ऊपर अटैक करता है, लेकिन लियून काफी इजीली उसे डॉज कर लेता है। जहाँ पे हम दो पर्सन को देखते हैं, इसमें से एक पर्सन ड्यू फेंग उससे कह रहा होता है लियून जियाओ ऐसा लगता है कि आज तुम काफी ज्यादा शार्प हो रहे हो। और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके साथ लियो जी होता है, जहाँ पे ये देखते हुए लियोन कह रहा होता है तुम लोग यहाँ पे। अभी हम देखते हैं कि लियोन को डिफेंड करने के लिए वहाँ पे इसके दो साथी आ जाते हैं, जिसमें से एक चेन झेन होता है तो दूसरा हान बाई होता है। जहाँ पे चेन झेन कह रहा होता है ड्यू फेंग और लियो जी आखिर तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो हान बाई कह रहा होता है लैन फेई के डॉग्स आखिर तुम ब्रदर यून से क्या चाहते हो? तो ये सब देखते हुए लियून मनियून कह रहा होता है हान बाई और चेन झेन तो क्या ये दोनों लियून के सबसे अच्छे दोस्त है? तभी हम देखते हैं कि ड्यू फेंग कह रहा होता है खैर हम ज्यादा कुछ नहीं चाहते हैं। पिछले लेसन के दौरान लियून जियाओ का परफॉर्मेंस एकदम सही था, तो बॉस लियान ने हमें सिचुएशन की जांच करने के लिए कहा है और इसी के साथ वो अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए हान भाई और चैन चैन कह रहे होते हैं ये तो बुली है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि हान भाई इसके अटैक को काउंटर कर लेता है, जहाँ पे ड्यू झेन उसे दूर छटका देता है, जो कि देखते हुए चैन झेन हान भाई को पकड़ता है और इससे कह रहा होता है हान भाई क्या तुम अपने फोर चक्रास को एक्टिवेट करने के लिए तैयार हो? ये सुनते हुए हान भाई कह रहा होता है हाँ।
उन्होंने भी अपने बस फोर चाकरास को एक्टिवेट किया है। तभी लियो जी उन पर अटैक कर देता है और कह रहा होता है कि क्या तुमने फोर कहा? ऐसा लगता है कि तुम लोग काफी ज्यादा एरोगेंट हो रहे हो। मैंने फाइव चाकरा को एक्टिवेट किया है और इसी के साथ वो उन पर अटैक कर देता है। यहाँ पे वो हान बाई के आर्म को तोड़ देता है, इससे कि उसे काफी ज्यादा दर्द हो रहा होता है। इसी के साथ लोचे क्या रहा होता है, अब सब कुछ समझ में आता है। फोर और फाइव मेरिडियंस के बीच कितना बड़ा अंतर है। तो ऐसे गाइस मैं तुम लोगों को समझा दूं, मेरिडियंस ये बिल्कुल चाकरा जैसा है, मतलब कि यहाँ पे चाकरा को मेरिडियंस कहा जाता है। तो अगर मैं इसे चाकरा कह दूं तो प्लीज कंफ्यूज मत होना। तभी हम देखते हैं कि ड्यूफिंग आगे बढ़ता है और कह रहा होता है तुम लोग यहाँ से क्यों नहीं चले जाते। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे और एक लेडी आ जाती है जो कि कह रही होती है मैं भी देखना चाहती हूँ कि आखिर तुम लोग क्या करते हो, मुझे देखने दो कि आखिर लियुन जिया को कौन बुली कर रहा है। और ये जो लेडी होती है ये तियान शुई कंट्री की प्रिंसेस क्वीन रियूजियो होती है। यहाँ पे ये देखते हुए लियुन मनीमन कह रहा होता है तियान शुई कंट्री की प्रिंसेस क्वीन रियूजियो, तो उसका मतलब भले ही मैं कूड़ा कचरा था लेकिन मेरे पास अच्छे कनेक्शंस थे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ड्यूफिंग कह रहा होता है वेल हम अपने प्रिंसेस को रिस्पेक्ट देंगे जैसे कि वो चाहती है। इसी के साथ वो बाकी लोगों से कह रहा होता है ऐसा लगता है कि तुम लोग आज बहुत ही ज्यादा लकी हो। अभी हम देखते हैं कि ली उन लोगों से कह रहा होता है अच्छा तुमने मेरे दोस्त को पीटा और तुम अब यहाँ से जाना चाहते हो, जो कि देखते हुए ड्यूफिंग कह रहा होता है तो क्या तुम जैसे ट्रैश के पास अपने ओपिनियन होते हैं। तो लियोन आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है ये मेरा ओपिनियन नहीं है, मैं बस फाइव मेरिडियंस और जीरो मेरिडियंस के बीच अंतर देखना चाहता हूँ। जो कि देखते हुए रियूजियो काफी ज्यादा हैरान होती है, जहाँ पे वो कह रही होती है कि क्या लियोन आखिर तुम ये क्या करना चाहते हो। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए लुओ जेई फाइट करने के लिए तैयार होता है तो ड्यूफेंग उसे रोक देता है और कह रहा होता है तो फिर ठीक है मैं फोर मेरिडियन से स्टार्ट करूंगा। इसी के साथ वो अपने फोर मेरिडियन को एक्टिवेट करते हुए काफी तेजी से आगे बढ़ता है, जो कि देखते हुए लिनियन के साथी लोग काफी ज्यादा घबरा जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि लियोन काफी तेजी के साथ ड्यूफेंग के मेन पॉइंट पर अटैक करता है, जहाँ पे घुंघरू बजने की आवाज आती है और इसी के साथ हम देखते हैं कि ड्यूफेंग काफी जोरों से चिल्लाता है और उसकी हालत खराब हो जाती है और इसी के साथ वो वहाँ पे लेट जाता है, जो कि देखते हुए लू लेई काफी ज्यादा गुस्सा होता है। तभी ली यून उससे कह रहा होता है जैसे कि तुम देख सकते हो मैंने तो बस अपना दाहिना घुटना उठाया था, मुझे नहीं पता था कि वो खुद मेरे पास चलाएगा। ये देखते हुए लू लेई काफी ज्यादा गुस्सा होता है। उसी तरफ ये सब देखते हुए सभी लोग ली यून के बारे में बात कर रहे होते हैं। यहाँ पर लुओ लेई मनीमन कह रहा होता है ये अजीब बात है, ऐसा कोई भी तरीका नहीं है कि उसने ड्यूफेंग को एक्सीडेंटली किक किया हो। और इसी के साथ वो अपने फाइव मेरिडियन को एक्टिवेट करते हुए कह रहा होता है तुम चाहे कुछ भी क्यों ना कह लो, तुम बहुत ही मुश्किल में फंस चुके हो और तुम मरने वाले हो। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए लियोन के साथी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। यहाँ पे वो लोग घबरा रहे होते हैं। यहाँ पर लुओ लेई बहुत ही तेजी के साथ लियोन पे अटैक कर देता है और कह रहा होता है आज तुम्हारा अंत है। ये देखते हुए लियोन के साथी भी आगे बढ़ते हैं। तभी हम देखते हैं कि लियोन काफी इजीली अपने स्वॉर्ड के साथ उसके अटैक को रोक लेता है, जो कि देखते हुए सभी लोग बहुत ही ज्यादा हैरान होते हैं। जहाँ पे हम देखते हैं कि लूफी का हाथ कट जाता है और वो काफी जोरों से दर्द के मारे चिल्ला रहा होता है। तभी लियोन उसके भी मेन पॉइंट पे काफी जोरों से किक करता है और उसका काम भी तमाम कर देता है। ये देखते हुए सभी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि क्या आखिर चल क्या रहा है? लियो ले ने अपनी पंच से स्वाड को रोकने की कोशिश इसलिए की क्योंकि वो एक मज़बूत वॉरियर था। और एक आदमी कह रहा होता है, आखिर वो इतना पागल कैसे हो सकता है? तभी और एक लेडी कह रही होती है, उस लड़के के बारे में कुछ गलत लगता है। तो दूसरी लेडी कह रही होती है, मैंने भी ऐसे ही सोचा था, लेकिन मैंने लुओ ले को स्वाड पर मुक्का करते हुए देखा। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लियोन कह रहा होता है, अगर मैं कुछ वॉरियर को हरा भी नहीं सकता तो इससे ज़्यादा तो मैं मरना पसंद करूँगा। और वैसे भी तुम लोगों ने मेरे दोस्त को चोट पहुँचाया है, इसका रिज़ल्ट तो ऐसा होना ही था। दूसरी तरफ़ लू ले कह रहा होता है, नहीं, मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा। तो कि देखते हुए लियोन उन दोनों को काफ़ी जोरों से किक मारता है और उन दोनों को बहुत ही ज़्यादा दूर फेंक देता है। तभी उसके पास जैन आता है और कह रहा होता है, यंग यून, क्या तुमने अभी अभी अपने चाकरा को एक्टिवेट किया है? दूसरी तरफ़ हान सभी लोगों को भगाते हुए कह रहा होता है तुम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हो? यहाँ पे कोई भंडारा बट रहा है क्या? जल्दी से यहाँ से निकलो। दूसरी तरफ़ लियोन कह रहा होता है, ये इतना ज़्यादा सिंपल नहीं है। विहान कुछ कहने वाला होता है कि लियोन कह रहा होता है, क्या तुम लोगों ने देखा नहीं? उन्होंने सबसे पहले हमें हट करने की कोशिश की, उसमें हमारा कोई भी कसूर नहीं है। दूसरी तरफ़ ये देखते हुए रियूजियो बहुत ही ज़्यादा हैरान होती है, जहाँ पे वो कह रहे थे कि क्या ली यून जियाओ, क्या तुम सच में यून जिया हो? और इसी के साथ वो कह रही होती है तियू और लियू फैमिली हमेशा ली फैमिली के अगेंस्ट है, मुझे डर है कि उनकी फैमिली तुम्हारे पीछे आएँगे। तो ये सुनते हुए लियून कह रहा होता है, अगर वो ईमानदार नहीं है तो मैं बस उन लोगों को डिस्ट्रॉय कर दूँगा। ये कहती है वो अपने स्वॉर्ड से लुओ जे के मेन पॉइंट पर अटैक करता है, मतलब कि उसके पास अटैक करता है और कह रहा होता है, मैं अगली बार तुम लोगों से डॉर में मिलूँगा। और इसी के साथ वो वहाँ से निकल जाता है। जो कि देखते हुए रियूजियो कह रही होती है कि क्या तुम इतना ज़्यादा परेशानी पैदा कर रहे हो और इसे अनदेखा कर रहे हो, आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? जो कि देखते हुए झन कह रहा होता है, ज़्यादा चिंता मत करो, अगर वो सच में अकेडमिक असैसिन्स को रोकने के लिए जा रहा है तो ऐसा लगता है कि वो अपनी मौत की तलाश कर रहा है। तो ये सुनते हुए हान कह रहा होता है, आमतौर पर जियालैंड अकेडमी के बाहर के लोग फाइट करना नहीं चाहेंगे, लेकिन अगर स्टूडेंट्स आपस में लड़ते हैं तो अकेडमी बस दूसरी तरफ़ ही देखेगी। जो कि सुनते हुए रियूजियो कह रही होती है, तो क्या तुम लोग लैनफी के बारे में बात कर रहे हो? तो हान कह रहा होता है, हाँ, हर कोई जानता है कि ड्यूफेंग लैनफी का सबऑर्डिनेट है, जहाँ पे लैनफी ने पहले ही सेवन चाक्रास को एक्टिवेट कर लिया है और वो चैंपियन बनने के लिए अपने स्पिरिट को ट्रेन कर रहा है। और एक चैंपियन और एक वॉरियर का पावर का डिफरेंस ये काफी ज्यादा बड़ा होता है। मुझे डर है कि आखिर आगे क्या होगा। और आखिरकार लियोन ने अपने चाकरा को भी एक्टिवेट नहीं किया और यहाँ तक कि वो कोई वॉरियर भी नहीं है। मुझे उसके बारे में चिंता है। और इसी के साथ हम लियोन को देखते हैं जो कि अपने कमरे में जाता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, ये बॉडी बहुत ही ज्यादा कमजोर है और अगर मैं अभी अपने चाकरा को एक्टिवेट नहीं कर पा रहा हूँ तो मुझे ट्रेनिंग की जरूरत है। ये कहते हुए वो अपने स्वॉर्ड को एक तरफ रख देता है और कह रहा होता है तो चलो इसे करते हैं। और इसी के साथ वो हमें बताता है मार्शल वर्ल्ड ने एक बार टॉप टेन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फाइटर्स को डिटरमाइन करने के लिए एक इवेंट रखा था और लोगों ने इसे the ten great warring kings का नाम दिया, जिससे कि वे मार्शल वर्ल्ड में पावर के पिनेकल बन गए। और उनमें से वो जिसे हर कोई सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट समझता है, उसे शायद द टायरेंट मार्शल सवेरियन का निकनेम दिया गया था, जिसका नेम आओ चैंग कोंग है।
और वो बॉडी ट्रेनिंग टेक्निक और टायरेंट मार्शल सवेरियन का अल्टीमेट Martial Arts होने के लिए काफी ज्यादा फेमस है। खैर ये दी स्ट्रॉन्गेस्ट बॉडी टेम्परिंग टेक्निक है, लेकिन मैंने इसे अपनी पास्ट लाइफ में कभी भी यूज नहीं किया है। लेकिन ट्रेनिंग शुरू करने के लिए अभी सबसे बेस्ट टाइम है, तो मुझे अपनी ट्रेनिंग शुरू करना होगा। और इसी के साथ वो अपनी ट्रेनिंग को शुरू करने लगता है, लेकिन वो ठीक से अपने हाथों पे खड़ा भी नहीं हो पाता और वो नीचे गिर जाता है, जहाँ पे वो उठते हुए मनी मन कह रहा होता है, ये मेथड ये तो इंसेन है, ये मेरी बॉडी के टुकड़े टुकड़े कर रहा है। कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि आओ चांगकोंग इतना ज्यादा पावरफुल क्यों था, लेकिन मैंने तो अभी शुरुआत की है और मैं दर्द के लिए तैयार हूँ। लेकिन अगर मैं इस टेक्निक का यूज करता हूँ तो मैं अपने चाकरा को बिना खोले एक मार्शल किंग के लेवल पर पहुँच सकता हूँ। और इसके अलावा टेन ग्रेटेस्ट मार्शल किंग में मैं थर्ड स्ट्रॉन्गेस्ट था। टैलेंट, करेज, डिटर्मिनेशन मुझमें किसी की भी कमी नहीं है। और इसी के साथ वो tyrant body tempering technique first form का यूज करता है और अपनी बॉडी को मरोड़ने लगता है, जहाँ पे वो काफी ज्यादा दूर जाके गिरता है। इसी के साथ उसके नाकों से खून आने लगता है, जहाँ पे वो ये देखते हुए मनी मन कह रहा होता है, वो टायरेंट लड़का क्या वो ऐसे ट्रेन करता था, लेकिन मैं उससे स्ट्रांग हूँ, मैं और भी अच्छे से ट्रेनिंग करूंगा। और इसी के साथ वो मूनलाइट फॉर्म का यूज करता है। और फिर कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वो जियालन अकेडमी ग्रेविटी ट्रेनिंग ग्राउंड में आता है, जहाँ पे जाते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, यहाँ पे इतने सारे ग्रेविटी चैम्बर्स हैं जिससे कि मेरी ट्रेनिंग और भी ज्यादा अच्छी होगी। खैर मैं अपने पहले के दिनों को काफी ज्यादा मिस करता हूँ। बहुत साल पहले मैं भी एक नॉर्मल फाइटर था, बिल्कुल इन्हीं की तरह। फेमस वॉरियर की कहानियाँ और उनके कारनामे सुनना, दिन रात बहुत ही ज्यादा हार्ड ट्रेनिंग करना, मुझे ये सारी की सारी बातें याद आती है। और इसी के साथ वो वहाँ के स्टूडेंट्स को देख रहा होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, अच्छा तो जो लोग यहाँ पे आते हैं वो आमतौर पर लोअर फाइनेंशियल स्टेटस वाले लोग होते हैं। खैर अभी के लिए ये बॉडी सिर्फ नॉर्मल प्रेशर से दस गुना ज्यादा ही ग्रेविटी को झेल सकता है। और इसी के साथ वो उसी ten fold gravity chamber teleporter के पास आता है, जहाँ पे जैसे ही उस पर कदम रखता है वैसे ही वो वहाँ से टेलीपोर्ट हो जाता है और ट्रेनिंग ग्राउंड में आ जाता है, जहाँ पे उसे काफी ज्यादा थकान हो रही होती है क्योंकि यहाँ की ग्रेविटी काफी ज्यादा होती है। जहाँ पे मनी मन कह रहा होता है, बस दस गुना ग्रेविटी का इस बॉडी पे इतना ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, मैं लकी हूँ कि मैं मेंटली तैयार था। और इसी के साथ वो उस चैम्बर में आगे बढ़ने लगता है, जहाँ पे वो वहाँ के लोगों को देखते हुए मनी मन कह रहा होता है, यहाँ पे लगभग 200 ट्रेनिंग रूम है और ऐसा लगता है कि यहाँ पे काफी सारे लोग वेट कर रहे हैं। खैर मैं यूनिवर्सल डिटेक्ट का यूज करूंगा। तभी वो एक कमरे को देखता है जहाँ पे से एक आदमी निकलने वाला होता है, जहाँ पे ये देखते हुए वो कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि इस रूम से एक आदमी बाहर निकल रहा है, तो मुझे जल्द ही मूनलाइट को ट्रेन करने की जरूरत है। तो ऐसे भी मुझे अपनी चाकरा को ओपन करने के लिए उस मेडिसिन को यूज करने की पावर चाहिए, नहीं तो मेरी बॉडी इसे संभाल नहीं पाएगी। और इसी के साथ वो आगे बढ़ता है, जहाँ पे वो दूसरा स्टूडेंट उस चैम्बर से बाहर निकलता है, वैसे ही वो भी अंदर चले जाता है, जो कि देखते हुए वहाँ के लोग कह रहे होते हैं आखिरकार कोई बाहर आया था, लेकिन वो लड़का वो अंदर चले गया। तो दूसरा बंदा कह रहा होता है, काफी समय तक इंतजार करने के बाद भी मुझे ये कमरा नहीं मिला, इस लड़की की किस्मत सच में बहुत ही ज्यादा अच्छी है। तो दूसरा बंदा कह रहा होता है, हाँ ऐसा लगता है कि जैसे उसे पता था कि उस कमरे से कोई बाहर निकलेगा, लेकिन मैं उससे एनर्जी का कोई फ्लक्चुएशन महसूस नहीं कर सकता हूँ। और एक पर्सन कह रहा होता है व्हाट अ जोक, ऐसा लगता है कि उसने अभी तक अपने चाकरा को ओपन नहीं किया है। आखिर एक रेगुलर पर्सन इस तरीके की ग्रेविटेशनल प्रेशर को कैसे झेल सकता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ली यून आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है तुम न्यूबीज मेरी यूनिवर्सल डिटेक्शन की पावर को कैसे समझ सकते हो, तुम्हें इसका अंदाजा भी नहीं। और ये कहते ही वो आगे बढ़ रहा होता है। तब इसके सामने एक पर्सन आ जाता है जो कि उसके रास्ते को रोक लेता है और कह रहा होता है मैं यू है झेंग हूँ, एक पीक मार्शल डिसेबल जिसके पास सेवन चक्रास है। तुम अभी अभी यहाँ पे आए हो है ना, तो मुझे ये कमरा लेने दो। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है मैं तुम्हें ये लेने दूं, ऐसा कभी नहीं हो सकता, बाहर में जाओ। जो कि सुनते हुए झेंग कहते कि क्या तुमने ये क्या कहा। इसी के साथ सभी लोग उसे देख रहे होते हैं, जहाँ पे वो लोग आपस में कह रहे होते हैं ये तो कितना ज्यादा शर्मनाक है, उस टॉप स्टूडेंट को एक नूब ने धमका दिया है, आखिर ये कितनी शर्म की बात है। दूसरी तरफ झेन कह रहा होता है तुम यहाँ पे न्यू हो है ना, आज मुझे एम्बेरस मत करो, और अगर फ्यूचर में अकेडमी में कुछ भी आता है तो बस मेरे नाम का यूज करना, तुम्हें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो लियोन कह रहा होता है मैं फिर से वही कहूंगा, बाहर में जाओ। ये देखते हुए जैन काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो हंसते हुए कह रहा होता है ऐसा लगता है कि तुम काफी ज्यादा एरोगेंट हो, एक पीस ऑफ शिट जिसके पास एनर्जी का कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं है, तो मुझसे ऐसे बात करने की हिम्मत करता है। तो फिर ठीक है, आज मैं तुम्हें कुछ रूल्स दिखाऊंगा जिन्हें तुम्हें अब से फॉलो करना है। ये कहते ही वो जोरों से हंसने लगता है और अपने सेवन चाकरास को एक्टिवेट करता है, जो कि देखते हुए वहाँ के जो लोग होते हैं वो लोग आपस में कह रहे होते हैं युआन एनर्जी, झेंग ने पहले ही अपनी युआन एनर्जी को कंडेंस कर लिया है। तो दूसरा पर्सन कह रहा होता है व्हाट अ टेरिफाइंग टैलेंट, मैंने सुना है कि उसने लास्ट वीक ही अपने सेवेंथ चक्रा को एक्टिवेट किया है। तो और एक पर्सन कह रहा होता है युआन एनर्जी को कंडेंस करने में कम से कम कुछ महीने लगने चाहिए, लेकिन वो पहले से ही ओरिजिन रियल्म को तोड़ने में कामयाब रहा। तो और एक पर्सन कह रहा होता है मुझे शक है कि उसे अभी भी मार्शल अप्रेंटिस स्टेज में होना चाहिए, अगर वो सच में मार्शल वॉरियर तक पहुंच चुका है तो अब उसके बॉडी से युआन एनर्जी की रोशनी दिखाई देनी चाहिए, लेकिन मुझे सिर्फ युआन एनर्जी प्रेशर महसूस हो रही है। तो उसका साथी कह रहा होता है फिर भी वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर वो ऐसा ही जारी रखता है तो सच में दस दिनों के अंदर ही वो फर्स्ट ओरिजिन रियल में एंटर कर लेगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जैन कह रहा होता है कमीने, आज मेरा अच्छा मूड है तो इसलिए मैं तुम्हें मारने के बजाय तुम्हारी पसलियां तोड़ दूंगा। ये कहते ही वो काफी जोरों से चिल्लाता है, लेकिन लियोन इसकी बातें नहीं सुनता और वो आगे बढ़ जाता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है कंसीलिंग टाइगर फिस्ट, तुम्हारी फॉर्म काफी अच्छी है, लेकिन कंसीलिंग टाइगर फिस्ट का यूज करते समय तुम्हारे पास न सिर्फ the king of the forest की टाइगर मैनर होनी चाहिए, बल्कि तुम्हारे पास एक अच्छा स्ट्राइक भी होना चाहिए। तुम सच में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो, लेकिन तुम में स्पिरिट की कमी है। जो कि सुनते हुए झेंग काफी ज्यादा गुस्सा होता है, जहाँ पे वो लोग कह रहे होते कि क्या क्या वो उसे जज कर रहा है, लगता है ये कमीना पागल हो चुका है। आखिर उसे क्या लगता है कि वो सेवन चक्रास वाले एक पीक लेवल के मार्शल अप्रेंटिस का मजाक उड़ा सकता है। और एक पर्सन कह रहा होता है, मुझे नहीं लगता कि वो उसका मजाक उड़ा रहा था, हालांकि ये काफी ज्यादा एरोगेंट लग रहा था, लेकिन फिर भी ये सच हो सकता है। दूसरी तरफ ये सब देखते हैं झैंग काफी ज्यादा गुस्सा होता है और कह रहा होता है, प्रिटेंड करना बंद करो, मैं तुम्हें अब कोई भी मर्सी नहीं दिखाऊंगा। और इसी के साथ वो उस पर अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए लियोन फाइट करने के लिए तैयार होता है, जहाँ पे उसके पीछे एक ड्रैगन की छवि दिखाई दे रही होती है, जो कि देखते हुए झैंग काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो घबराते हुए मनी मन कह रहा था कि क्या ये क्या चल रहा है, क्या मेरे फेस लॉक के प्रेशर ने उसे पहले ही सप्रेस नहीं कर दिया था? आखिर इसका मतलब क्या है? आखिर मैं डेंजर को फील क्यों कर पा रहा हूँ? ये काफी ज्यादा ओवरवेलमिंग फीलिंग है। क्या वो मेरे इस एक्ट का इंतजार कर रहा था? ये कहते ही वो अपनी जोर लगाता है और कह रहा होता है, इससे फर्क नहीं पड़ता कि उसकी टेक्निक्स इतने ज्यादा अनयूजुअल है, मैं अभी भी एक पीक लेवल का मार्शल अप्रेंटिस हूँ, मैं इसे अभी भी मेरे स्ट्रेंथ से मार सकता हूँ। ये कहते ही वो आगे बढ़ता है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि लियोन उसके हाथों को पकड़ते हुए उसके कंधे पे बहुत ही जोर से पंच करता है और उसके हाथ को तोड़ देता है, जहाँ पे ये देखते हुए झैंग दूर हट जाता है। दूसरी तरफ लियोन मन ही मन कह रहा होता है, धिक्कार है मेरी ये वीक बॉडी, अगर इतनी वीक नहीं होती तो मैं एक हिट से उसे मार डालता, लेकिन अगर ये अच्छा ना हो लेकिन फिर भी मैं उसके एक हाथ को तो तोड़ ही सकता हूँ। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए सभी लोग कह रहे थे कि क्या अभी अभी क्या हुआ, क्या तुम लोगों ने देखा? तो और एक पर्सन कह रहा होता है, ये फिस्ट माउंटेन तक को हिलाने के लिए काफी है, लेकिन ये इतनी आसानी से कैसे ब्रेक हो गई है? तो दूसरा पर्सन कह रहा होता है, ये काफी ज्यादा वियर्ड है, उस पर्सन में युआन एनर्जी की कोई भी फ्लक्चुएशन नहीं है, तो क्या वो कोई हिडन मास्टर तो नहीं? दूसरी तरफ जैन ये सब देखते हुए काफी ज्यादा गुस्सा होता है, जहाँ पे मनीमन कह रहा होता है, इस लड़के के पास युआन एनर्जी बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन उसकी चाल ये काफी ज्यादा अजीब है, इसी के साथ उसके पास इनफ पावर नहीं है। अभी हम देखते हैं कि वहाँ पे एक लेडी आती है और कह रही होती है, सीनियर यू इसे भूल जाओ। जो कि देखते हैं जैन काफी ज्यादा हैरान होता है और कह रहा था कि क्या लैंडियो प्लीज मुझे और पांच मिनट दो, मैं इसे जल्दी खत्म कर दूंगा, मैं तो बस आपके लिए ट्रेनिंग रूम अरेंज कर रहा था। तो वो लेडी कह रही होती है, इसे छोड़ दो, वैसे भी उसे सबसे पहले ये कमरा मिला था। इसी के साथ हमें बताया जाता है ये जियालैंड अकेडमी की लुओलैंड डुओ है, जहाँ पे ये देखते हुए लियोन कह रहा होता है तो ये तुम हो। तो लुओलैंड कह रही होती है, मैंने नहीं सोचा था कि जब तुम खुद को स्ट्रॉन्ग नहीं कर सकते हो तो तुम अपनी टेक्निक को ट्रेनिंग करना शुरू कर दोगे। ये एक अच्छा कदम था, लेकिन पावर के बिना एक टेक्निक ये बिल्कुल बेकार होता है, तुम्हें तो ये पता ही होगा है ना। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है, तुम बिल्कुल गलत नहीं हो। तो लुओलैंड उससे कह रही होती है, तुम मुझे कभी भी नहीं हरा पाओगे, हमारे पावर के बीच बहुत ही बड़ा अंतर है। तभी जैंग उसे कह रहा होता है, लुओलैंड क्या आप उसको जानते हो? तो लुओलैंड लियोन से कह रही होती है, तुम ली फैमिली के यंग लॉर्ड हो, भले तुम ट्रेनिंग ना ले पाओ लेकिन फिर भी तुम्हारा फ्यूचर ये काफी ज्यादा ब्राइट है, तो आखिर तुम ये खुद क्यों कर रहे हो?
दूसरी तरफ जैन कह रहा था कि क्या ली फैमिली का यंग मास्टर, तो क्या वो यंग मास्टर के रूप में कचरा है? ये देखते हुए वहाँ के लोग आपस में कह रहे होते हैं तो इसका मतलब ये कमीना वही फेमस ट्रैश है। कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि मैं उससे थोड़ी सी भी युवान एनर्जी को सेंस नहीं कर सकता हूँ। तो और एक पर्सन कह रहा होता है, मैंने सुना है कि ली फैमिली के यंग मास्टर का बॉडी ये बहुत ही ज्यादा कमजोर है, यहाँ तक कि एल्केमिस्ट गिल्ड के टॉप एल्केमिस्ट भी उसका हेल्प नहीं कर सकते हैं। दूसरा पर्सन हंसते हुए कह रहा होता है, मैंने सुना है कि ये कचरा बार बार लो लैन के पीछे लगा हुआ था, लेकिन लो लैन ने उसे पीटा, जिसके बाद से उसने उसका पीछा छोड़ दिया। और एक पर्सन कह रहा होता है, लो लैन डुओ काफी ज्यादा खूबसूरत है, बेशक वो उसे पसंद नहीं करेगी। जो कि देखते हुए लियून मनीमन कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि मेरी सोल अवेकन होने से पहले ये बॉडी इस वुमेन के पीछे पड़ा था। इसी के साथ उसे पहले की बातें याद आती है, जहाँ पे लुओ लैन कह रही होती है, मेरा हस्बैंड एक फियरलेस हीरो होना चाहिए जो कि इस कंट्री का आर्केन सोल्जर बनेगा, लेकिन तुम एक मार्शल ट्रैश हो और कुछ नहीं, और अगर तुम मुझे हरा दो तो मैं इसके बारे में सोचूंगी। ये सब याद करते हुए लियोन मनीमन कह रहा होता है, उससे गलती हुई होगी, लेकिन कोई भी नहीं जानता कि मैं इस बॉडी में रीइंकार्नेट हुआ हूँ। तभी हम देखते हैं कि जैंग जोरों से हंसने लगता है और कह रहा होता है, तुम जैसा कचरा लूलैंड डुओ का पीछा करना चाहता है, ये कितना ज्यादा बेकार बात है। तभी लियोन कह रहा होता है, हाउ यूजलेस, मुझे लगता है कि लैन वहाँ से जाते हुए इससे कह रही होती है, सीनियर you Leone जियाओ सही था, तुम्हारे कॉन्सीलिंग टाइगर फिस्ट में काफी ज्यादा कमी है, और अगर तुमने ये सीख लिया होता तो तुम लियोन जियाओ से नहीं हारते। ये देखते जैन और भी ज्यादा गुस्सा होता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियोन उसी ट्रेनिंग ग्राउंड में आ जाता है, जहाँ पे उसके सामने दो आयरन बॉडी होते हैं, जहाँ पे ये देखते हुए वो कह रहा होता है, ये दो ब्लैक आयरन स्टैचूज जो कि बहुत ही पुरानी है, लेकिन टाइम या फिर प्लेस से कोई फर्क नहीं पड़ता और ये डरने का टाइम नहीं है। मुझे सच में ट्रेनिंग करने की जरूरत है, और एक बार जब मैं अपने चाकरा को एक्टिवेट कर दूंगा और इसे अपनी युवान एनर्जी से फ्यूज कर दूंगा तो मुझे नाइन्थ हेवन रियल में लौटने में टेन इयर्स लग जाएंगे, तो इसलिए जल्दी से इसे करते हैं। और इसी के साथ वो उसमें काफी तेजी से अटैक करता है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि वो काफी ज्यादा दूर जाके गिरता है और वो बहुत ही ज्यादा घायल हो जाता है। जहाँ पे वो हंसते हुए क्या रहा होता है, दस गुना ग्रेविटी के तहत मुझ पे मूनलाइट टेक्निक का इफेक्ट पड़ रहा है, लेकिन इन तीन दिनों के अंदर मैं अपनी बॉडी को मार्शल अप्रेंटिस स्टेज में लेके जाऊंगा, और जब ऐसा होगा तो मुझे कम से कम सिक्सटी परसेंट यकीन है कि मैं अपने चाकरा को एक्टिवेट कर पाऊंगा। ये कहते ही वो फिर से उठता है और आगे की तरफ बढ़ता है, जहाँ पे वो फिर से ट्रेनिंग करने लगता है। और इसी बीच जब वो ट्रेनिंग कर रहा होता है, उसी बीच बाहर जैंग के साथ उसकी लड़ाई की खबर चारों तरफ फैल चुकी होती है, जहाँ कैसे उसने एक ही चाल में उसे ढेर कर दिया। सिर्फ एक नॉर्मल बॉडी के साथ उसने सेवन चक्रा के साथ एक टॉप मार्शल अप्रेंटिस को हराकर सभी को चौंका दिया। और इसी के तीन दिन बाद हम देखते हैं कि उसका रूम ओपन होता है, जहाँ पे सभी लोग उसे देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होते हैं। और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसकी हालत काफी ज्यादा खराब होती है। ये देखते सभी लोग कह रहे होते हैं कि क्या तो आखिर ये कौन है? क्या उसने अपने आप को इतना ज्यादा टॉर्चर किया कि वो बिल्कुल एक घोस्ट की तरह बन गया? क्या उसने सचमुच इतना हार्ड ट्राई किया? तो और एक पर्सन कह रहा होता है, अगर मुझे सही से याद है तो ये लड़का ली युन जियाओ था, जिसने झैंग को एक ही चाल में हरा दिया है। और एक पर्सन कह रहा होता है, इसे देख के ऐसा लगता है कि इसमें कोई भी हराने की बात नहीं है कि आखिर उसने अपने चक्रा को एक्टिवेट किए बिना एक टॉप लेवल के मार्शल अप्रेंटिस को हरा दिया है। सच में ये बहुत ही खतरनाक तरीके से ट्रेनिंग करता है। तो और एक पर्सन कह रहा होता है, मैंने सुना है कि लुओ लैंड डुओ ने ली यून जियाओ से ये वादा किया है कि अगर वो उसे हरा दे तो लुओ लैंड डुओ उसे एक मौका देगी। और इसी के साथ जैसे ही वो ट्रेनिंग रूम में देखते हैं वैसे ही वो लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं, जहाँ पे वो लोग देखते हैं कि वो ब्लैक आयरन स्टैचूज वो टूट फूट चुके हैं और इसी के साथ पूरा का पूरा ट्रेनिंग रूम वो एकदम तहस नहस हो चुका है। जो कि देखते वो सभी लोग कह रहे होते कि क्या उसने ब्लैक मेटन स्टोन के स्टैचूज को तोड़ दिया है जिस पर हम इतने सालों से ट्रेनिंग कर रहे थे, क्या वो एक इंसान भी है या फिर नहीं। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम लियोन को देखते हैं जो कि नहा रहा होता है, जहाँ पे वो मन कह रहा होता है मेरी इंजुरीज कम्प्लीटली रिकवर हो चुकी है। The tyrant body tempering technique ये दुनिया में सबसे अच्छी बॉडी टेम्परिंग टेक्निक है और ये नाइन्थ टीयर की मेडिसिन के जरिए क्लीन किए गए बॉडी से भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। इसी के साथ वो तैयार होने लगता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है एक मार्शल अपरेटिस की फिजिकल पावर के साथ मैं कुछ सिंपल रिफाइनिंग कर सकता हूँ और अगर मुझे लो टियर की पिल्स मिल जाए तो मेरी कल्टीवेटिंग स्पीड और भी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अभी अचानक से उसके पीछे से एक पर्सन अटैक करता है, लेकिन वो उसके पंच को काफी इजीली रोक लेता है, जहाँ पे वो उसे उठाते हुए नीचे पटक देता है। तभी हम देखते हैं कि हान कह रहा होता है यून जियाओ ये मैं हूँ, आखिर तुम मुझे मार क्यों रहे हो? जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है चबी हान क्या ये तुम हो? हान अपने हाथ को पकड़ते हुए कह रहा होता है मुझे आशा है कि ये टूटा नहीं है। तो लियोन उससे कह रहा होता है तुम्हारी ये आर्म ये डिसलोकेटेड हो चुकी है और आखिर तुम मुझ पे स्नीक अटैक का ट्राई क्यों कर रहे थे? ये देखते हुए हान काफी ज्यादा घबरा जाता है और कह रहा होता है क्या ये सच में टूट चुकी है? तो लियोन उसके हाथ को ठीक करते हुए कह रहा होता है आखिर तुम यहाँ पे क्यों आए हो? हान उससे कह रहा होता है पिछली बार तुम थोड़े से अजीब बिहेव कर रहे थे इसलिए मैं बस तुम्हें परखना चाहता था। यून जियाओ तुम स्ट्रांग हो रहे हो, क्या ये तो नहीं कि तुमने सच में? तो लियोन कह रहा होता है नहीं मैंने अपने चक्रा को एक्टिवेट नहीं किया है और आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो हान कह रहा होता है तुम्हारे पास बिना चक्रा एक्टिवेट किए हुए इतनी ज्यादा ताकत है, लेकिन आखिर तुम पिछले कुछ दिनों से कहाँ गायब हो गए थे? टीचर लुओ यून चांग तुम्हें हर जगह ढूंढ रहे थे। तो ये सुनते ही वो कह रहा होता है लुओ यून चांग आखिर वो लिटिल गर्ल मुझे क्यों ढूंढ रही थी? ये कहते ही वो उसके हाथ को मरोड़ता है और कह रहा होता है खैर मैंने तुम्हारे आर्म को फिर से जोड़ दिया है, लेकिन उससे हान को काफी ज्यादा दर्द होता है। जहाँ पे वो कह रहा होता है क्या तुम ये क्या कह रहे हो? वो लिटिल गर्ल तुम्हारे दिमाग में चोट तो नहीं आई है, आखिर तुम ऐसे बातें क्यों कर रहे हो? के साथ वो उसके पास आता है और उससे क्या रहा होता है और हाँ यहाँ पे कुछ और भी है और हम बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। पिछले कुछ दिनों से लैन फेई को किसी ने भी नहीं देखा है, और मैंने सुना है कि वो निजी तौर पर ट्रेनिंग कर रहा है ताकि वो फर्स्ट ओरिजिन रियल्म को ब्रेक कर सके। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है कि क्या लैन फेई? तो हान उससे कहता है ड्यू फेंग और लियू जेई दोनों ही उसके लोग थे और जब वो यहाँ पे बाहर आएगा तो वो जरूर अपना बदला लेगा। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है लेकिन ये तो सिर्फ पहला ओरिजिन रियल्म है, इसमें डरने की क्या बात है। हान कह रहा होता है क्या क्या तुम नहीं जानते हो कि आखिर फर्स्ट ओरिजिन रियल्म का क्या मतलब है? इसका मतलब वो अपनी युआन एनर्जी को कंडेंस करने के बाद ट्रूली एक मार्शल वॉरियर बन जाएगा, जहाँ पे एक मार्शल वॉरियर और मार्शल अप्रेंटिस के बीच एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस होता है। और चेन और प्रिंसेस रियूजियो और मैं पिछले कुछ दिनों से तुम्हारे बारे में काफी ज्यादा चिंता कर रहे थे, लेकिन तुम ये कह रहे हो कि ये सिर्फ फर्स्ट ओरिजिन रियल्म है, जो कि सुनते हुए लियोन एक अजीब सा चेहरा बनाता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है अच्छा तो वो लैंड ही है जो कि लियोन जियाओ के लिए बड़ी मुसीबत खड़ा करते रहता है। इसी के साथ वो कह रहा होता है वैसे मुझे तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट बात पूछनी है। भान कह रहा होता है इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट आखिर क्या हो सकता है। तभी लियोन कह रहा होता है जल्दी से मुझे अपने सारा का सारा मनी दे दो, मुझे मेडिसिन खरीदना है। तो ये सुनते हुए हान उसे अपने कुछ पैसे दे देता है और वहाँ से जाते हुए कह रहा होता है क्या तुम्हें जरा सा भी चिंता नहीं है? ऐसे भी थ्री थाउजेंड फ्रेशमैन के अंदर सिर्फ थर्टी फ्रेशमैन होते हैं जो कि एक वॉरियर बन पाते हैं और ये काफी ज्यादा डेंजरस है। तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है हाँ मैं इसके बारे में काफी ज्यादा चिंतित हूँ, हालांकि ये काफी ज्यादा यूजलेस है, लेकिन अगर मैं बच गया तो मैं तुम्हें पे कर दूंगा। तो ये सुनते हुए हान कह रहा होता है आखिर तुम ऐसे कैसे आ सकते हो? खैर यून जियाओ तुम बहुत ही ज्यादा बदल गए हो और मैं तुमसे काफी ज्यादा इम्प्रेस हूँ। वो ये कह रहा होता है कि तभी अचानक से उसके ऊपर बहुत ही तेजी से अटैक होता है और वो काफी तेजी से उड़ते हुए ली उनके सामने आके गिरता है और इसी के साथ वहाँ पे चेन झेन भी आते हुए गिरता है और उसकी भी हालत बहुत ही ज्यादा खराब होती है। ये देखते हुए लियोन कह रहा होता है लैनफी तो तुम यहाँ पे आ चुके हो। इसी के साथ हम देखते हैं कि वहाँ पे लैनफी पहुँचता है जो कि कह रहा होता है तुम ट्रैश कहीं के, ऐसा लगता है कि तुम मौत की तलाश में हो। लियोन जियाओ आखिर तुम मेरे आदमी को छूने की हिम्मत कैसे कर सकते हो? आज मैं तुम्हें मार डालूंगा। इसी के साथ वो आगे बढ़ रहा होता है जहाँ पे हम ड्यू फेंग को देखते हैं जो कि हंसते हुए कह रहा होता है युआन की ये लाइट एक वॉरियर का एक सिंबल है, बॉस अभी अभी एक मार्शल वॉरियर बने हैं। तो ये देखते हुए लू जे रोते हुए कह रहा होता है बॉस प्लीज हमारा बदला लीजिए। दूसरी तरफ हम ली यून को देखते हैं जो कि चेन चेन को उठाते हुए कह रहा होता है ये सिर्फ पहला ओरिजिन रियल्म है, लेकिन फिर भी वो दिखावा करने की कोशिश कर रहा है। इसी के साथ वो उसे देखते हुए मनीमन कह रहा होता है सीरियस इंजरी नहीं हुई है, जहाँ पे वो कहता है क्या तुम ये सोच रहे हो कि तुम एक ज्वेल की तरह शाइन कर रहे हो? ये देखते हुए लैनफी और भी ज्यादा गुस्सा होता है जहाँ पे वो कह रहा होता है क्या तुम घुटने टेक कर मुझसे माफी मांगना चाहते हो या फिर ये चाहते हो कि मैं तुम्हारे हाथ को तोड़ दूं? जो कि सुनते हुए लियून कह रहा होता है क्या मेरे हाथ को तोड़ दोगे? इसे भी तो एक अरसा हो चुका है और मैंने ऐसी बातें नहीं की, लेकिन लगता है कि अब टाइम आ चुका है। और इसी के साथ वो उसे बहुत ही बुरी तरीके से देखने लगता है जो कि देखते हुए लैनफी काफी ज्यादा हैरान होता है जहाँ पे वो मनी मन कह रहा था क्या आखिर ये क्या चल रहा है? मैं इतना अजीब महसूस क्यों कर रहा हूँ? इसी के साथ वो अपने स्वाड को समन करता है और काफी तेजी से उसकी ओर अटैक कर देता है, जहाँ पे वो महीमन कह रहा होता है, अचानक ये डर का एहसास, ये ऐसा है कि अगर मैं अभी अटैक नहीं करूंगा तो मुझ में कभी भी हिम्मत नहीं आएगी। आखिर मैं ये क्या सोच रहा हूँ? और इसी के साथ वो उसकी तरफ अटैक कर देता है, जो कि देखते ली यून भी अपने स्वॉर्ड को बाहर निकालता है और कह रहा होता है, बिना किसी शक के तुम्हें मिलने वाला हर मौके का यूज करना ये बिल्कुल बुरा नहीं है। तभी हम देखते हैं कि लैनफी उस पर अटैक करते हुए क्या रहा होता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी मजाक उड़ाने की। और इसी के साथ उसके अटैक की वजह से लियून काफी ज्यादा पीछे हट जाता है, जहाँ पे उसका स्वाड काफी ज्यादा डैमेज हो जाता है, यानी कि वो आधा क्रैक हो जाता है। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए सभी लोग बहुत ही ज्यादा हैरान होते हैं। दूसरी तरफ लैनफी ये देखते हुए मनी मन कह रहा होता है, क्या वो ट्रैश मेरे अटैक को रोकने में कामयाब हो गया? आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है? भले ही मैं मार्शल अपेरेंटिस या फिर मार्शल वॉरियर नहीं होता, लेकिन फिर भी उसके लिए मेरी पूरी पावर का 20% भी झेलना ये इम्पॉसिबल है। आखिर उसने मेरे अटैक को कैसे ब्लॉक कर दिया? क्या इस ट्रैश का चाकरा एक्टिवेट हो चुका है, लेकिन मुझे कोई भी युआन क्यूआई फ्लक्चुएशन महसूस नहीं हो रहा है। आखिर इसका क्या मतलब है? तभी लियोन हंसते हुए कह रहा होता है, ये तो मजेदार था, मैं कुछ समय से अपनी पूरी पावर से नहीं लड़ा। हालांकि मेरी अभी की सिचुएशन थोड़ी सी अजीब है, लेकिन ये अटैक ये सच में काफी ज्यादा कमाल का था। तो चलो मैं तुम्हें कुछ और टिप्स देता हूँ। और इसी के साथ वो अपने स्वाड को उठाता है। ये सब देखते हुए लैनफेई और सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं, जहाँ पे लैनफेई कह रहा होता है एक और टिप्स। इसी के साथ वो अपनी फ्लोइंग क्लाउड स्वाड स्ट्राइक को यूज करता है और काफी तेजी से उसकी तरफ अटैक कर देता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, अब मैं एक full fledged one star martial warrior हूँ, तो चलो देखते हैं कि आखिर तुम इसे कैसे ब्लॉक करते हो। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए डूफेंग कह रहा होता है, ये स्वॉर्ड तो बिल्कुल बहते हुए बादलों की तरह है। ये फ्लोइंग क्लाउड स्वॉर्ड टेक्निक है जो कि लैन फैमिली में पास डाउन किया जाता है। अब लगता है कि वो कमीना वो मरने वाला है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियून आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, फ्लोइंग क्लाउड स्वॉर्ड टेक्निक तुम्हारे स्वॉर्ड को तुम्हारे ऑर्डर पर बिना किसी दिक्कत के क्लाउड की तरह एक्ट करने की इजाजत देता है। तो क्या ये वही चीज है जिसे तुम इस तरीके से चलाते हो? तुम्हारी ये चमकती स्वॉर्ड ये बिल्कुल एक कैंडल की तरह है, और अगर तुमने इसके बारे में मेंशन नहीं किया होता तो मैं कभी भी पहचान नहीं पाता कि ये फ्लोइंग क्लाउड स्वॉर्ड टेक्निक है। तो उसकी बातें सुनते हुए लैनफी कह रहा होता है, ऐसी बकवास करना बंद करो, अब मैं तुम्हारी जान लेने वाला हूँ। तो लियोन कह रहा होता है, मुझसे सलाह लेना ये सम्मान की बात है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपने स्वॉर्ड से काफी इजीली दूर फेंक देता है, जहाँ पे उस स्वॉर्ड डू फेंग और लियो ले के ऊपर से जाते हुए उस गेट पे जाके लगती है। ये देखते हुए लैनफे भी काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, ये ट्रैश इसने अभी तक चाकरा को भी एक्टिवेट नहीं किया, आखिर वो ऐसा कैसे कर सकता है?
ये तो इम्पॉसिबल है, मैं पहले से ही एक मार्शल वॉरियर हूँ। इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके हाथ कांपने लगते हैं। तभी अचानक से लियून उसके फेस पे बहुत ही जोर से किक करता है और उसे काफी ज्यादा दूर फेंक देता है, जिससे कि लैनफे की हालत काफी ज्यादा खराब होती है। तभी हम देखते हैं कि लियोन काफी तेजी के साथ उसके मेन पॉइंट पर अटैक करता है, लेकिन उसे लगती नहीं है। जो कि देखते हुए लैनफे काफी ज्यादा घबरा जाता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है, आखिर तुम ये क्या कर रहे हो, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसी मुझे टच करने की। जो कि सुनते हुए लियोन कह रहा होता है, अरे नहीं, मैं तो बहुत ही ज्यादा डरा हुआ हूँ, तुम्हारे स्वॉर्ड के अटैक से मेरा हाथ ये तो टूट चुका है, मुझे डर है कि मैं स्वॉर्ड को उठा भी नहीं सकता हूँ और मेरा हाथ ये बुरी तरीके से कांप रहा है। ये कहते ही वो अपने स्वॉर्ड को आगे कर रहा होता है, जहाँ पे ये देखते हुए लैनफे भी बहुत ही ज्यादा घबरा रहा होता है। लियोन कह रहा होता है, तुम्हारे पहले बार ने मेरे हाथों को सुन्न कर दिया है, इसलिए मुझे डर है कि मैं स्वॉर्ड को ठीक से पकड़ नहीं पा रहा हूँ और जैसे कि तुम देख रहे हो मेरे हाथ कांप रहे हैं। जो कि देखते हुए लैनफेई और भी ज्यादा घबरा रहा होता है। वो कहता है, नहीं नहीं, जल्दी से स्वॉर्ड को हटाओ। तो लियोन कहता है, क्या इस स्वॉर्ड को हटा दूं? मैं तुम्हारे साथ पिछला हिसाब बराबर करने के लिए काफी ज्यादा आलसी था, लेकिन इस बार तुमने चैन चैन और हान बाई पर अटैक किया और उन्हें भी इसमें शामिल कर दिया और यहाँ तक कि मुझे मारने की कोशिश की, और अब तुम मुझे ये बता रहे हो कि मुझे रुक जाना चाहिए। जो कि देखते हुए लैनफे कह रहा था, नहीं नहीं नहीं, मैं आपसे विनती करता हूँ, आप जो भी कहेंगे मैं वो करूंगा, आप प्लीज मुझे छोड़ दीजिए। अभी हम देखते हैं कि लियोन उसके उस जगह पे अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए सभी लोग घबरा रहे होते हैं और उस जगह को पकड़ते हुए कांप रहे होते हैं। तभी लियोन कह रहा होता है, तो अगर तुम अपना लिटिल बर्ड पाना चाहते हो तो मुझे थोड़ा सा पैसे दो, यानी कि मनी दो। जो कि सुनते हुए लैनफे कह रहा होता है, मनी ठीक है, मेरे पास मनी है, मैं तुम्हें दे दूंगा। इसी के साथ हम देखते हैं कि उसे वो अटैक नहीं लगती, जहाँ पे लियोन कह रहा होता है, वैसे गाइस तुम लोग ऐसे क्या घूर रहे हो, अगर तुम लोग भी जिंदा रहना चाहते हो तो तुम्हें मुझे कुछ ना कुछ देना ही होगा। और इसी के साथ वो सभी लोग अपने अपने कीमती चीज को उसे दे देते हैं। जहाँ पे लैनफे कह रहा होता है, क्या अब हम यहाँ से जा सकते हैं? तभी हम देखते हैं कि उसकी कमर पर एक लटकी हुई चीज होती है, जो कि लियोन देख रहा होता है। इसी के साथ वो अपने स्वॉर्ड से अटैक करते हुए उसे ले लेता है और कह रहा होता है, ये जेड पेंडेंट ये काफी ज्यादा अच्छा है तो मैं इसे रख रहा हूँ। जो कि देखते हुए लैनफे कह रहा होता है, क्या? नहीं नहीं नहीं, मैं आपको कुछ और दे सकता हूँ, लेकिन ये जेड पेंडेंट ये नहीं। ये सुनते हुए लियोन उसे काफी बुरी तरीके से देख रहा होता है, जहाँ पे लैनफे उसे कहता है, Lan family protection jade pendant ये पीढ़ी दर पीढ़ी चले आ रही है और उनमें से सिर्फ पांच है जो कि लैन फैमिली के मेन मेंबर्स के जरिए पहने जाते हैं और ये सिर्फ स्टेटस का सिंबल है और कुछ नहीं। आखिर आप इसे लेके क्या करेंगे? इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है, अगर मैं इसे खो दूं तो मेरा फैमिली जरूर मुझे जिंदा खा जाएगा। जहाँ पे वो कह रहा होता है, ये आपके लिए किसी काम का नहीं, लेकिन मेरे लिए ये काफी ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जो कि सुनते हुए लियोन कह रहा होता है, तुम्हारे सबॉर्डिनेट्स के पास मुझे देने के लिए बहुत ही मुश्किल से कुछ था, और मैं तुम्हें तुम्हारा जेट पेंडेंट वापस दे सकता था, लेकिन इसके बजाय मैं तुम्हारे सभी सबॉर्डिनेट्स को इन दोनों की तरह बना दूंगा, या फिर तुम मुझे वो जेट पेंडेंट दे सकते हो और सभी यहाँ से जा सकते हैं। ये सुनते हुए वो सभी लोग काफी ज्यादा घबरा जाते हैं और अपने मेन जगह को ढकने लगते हैं, जो कि देखते हुए लैन फेई उन लोगों को देखने लगता है। तो वो लोग घबराते हुए उसे देखने लगते हैं। ये देखते हुए लैन फेई मनी मन कह रहा होता है, लानत है मेरा जेट पेंडेंट, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर मैं इसकी जगह जेट पेंडेंट को चुनता हूँ तो आखिर इन लोगों को कैसे देखूं, मैं अपनी नजरें नहीं उठा पाऊंगा। तभी वो लेडी कह रही होती है, बॉस लैन। तो लैन फेई खांसते हुए कह रहा होता है, ये जेट पेंडेंट ये मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब इसकी कंपैरिजन मेरे साथी और भाई से की जाती है तो ये कुछ भी नहीं है। तो ये सुनते हुए वो सभी लोग रोने लगते हैं और कह रहे होते हैं, बॉस लैन आप तो काफी ज्यादा अच्छे हैं। यहाँ पर लैन फेई वहाँ से जाते हुए कह रहा होता है, तो फिर ठीक है हम यहाँ से जा रहे हैं। जो कि सुनते हुए ली यून कह रहा होता है, मैंने तुम्हें बहुत ही आसानी से आजाद कर दिया तो तुम इतनी कूल तरीके से यहाँ से जाना चाहते हो। ये कहते ही वो उसके पास आता है और काफी तेजी के साथ उस पर अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए लैन फेई मनीमन कह रहा होता है, मैं इसे अवॉइड नहीं कर सकता हूँ। और इसी के साथ वो उस लेडी को आगे कर देता है, जहाँ पे वो लेडी मरने वाली होती है कि तभी हम देखते हैं कि ली यून अपने स्वॉर्ड को अपने रिंग स्टोरेज रूम में डाल देता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि उस लेडी की हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। ये देखते हुए ली यून कहता है, मैं तो बस मजाक कर रहा था लैन फेई, चलो ठीक है अब तुम लोग यहाँ से जा सकते हो। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए लैन फेई काफी ज्यादा घबरा रहा होता है, जहाँ पे वो अपने साथियों की तरफ देखता है तो उसके साथी लोग भी उसे अजीब तरीके से देखने लगते हैं। ये देखते हुए लैन फेई काफी गुस्से से वहाँ से निकल जाता है। यहाँ पर हम ली यून को देखते हैं जो कि उसे जेट पेंडेंट को देखने लगता है और कह रहा होता है, बहुत खूब, ये बेहतरीन है और ये सच में फाइव कलर्ड डिवाइन स्टोन है। इसी के साथ वो उसे रखते हुए कह रहा होता है, तुम काफी समय से हमें देख रहे हो, लेकिन अब टाइम आ चुका है कि तुम अपने आप को शो करो। और इसी के साथ हम देखते हैं कि उस छत के ऊपर से अचानक उसके पीछे एक आदमी आता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि जिया रोंग होता है, जहाँ पे वो ये देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, मैंने वो सब कुछ देखा है जो कि यहाँ पे अभी अभी हुआ है, लेकिन मुझे इस बात का जरा सा भी अंदाजा नहीं है कि ली यून जियाओ ने लैन फेई को आखिर कैसे हराया। ओरिजिनली मैं पहले उसे रोकने के लिए अंदर घुसने का प्लान बना रहा था, जहाँ पे मैं ये सोच रहा था कि मैं उसे उस डिटॉक्सिफिकेशन मेथड को बताने के लिए मजबूर करूंगा, जहाँ मेरी कल्टीवेशन एक मिड टियर के वॉरियर के बराबर है, जो कि लैन फेई से डील करने के लिए काफी है। लेकिन मुझे नहीं पता कि मैं इस पर्सन को हरा पाऊंगा भी या फिर नहीं, आखिर क्या हो रहा है। और इसी के साथ वो उसे एक पेपर देता है और कह रहा होता है, मैंने सिर्फ सिक्स बैचेस को इकट्ठा किया है और इनमें से कुछ हर्ब्स है जो कि ढूंढना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, और मेरे पूरे के पूरे एल्केमिस्ट एसोसिएशन में काफी खोजबीन की, लेकिन मुझे सिर्फ ये सिक्स बैचेस ही मिला है। जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है, सिक्स बैचेस, खैर ठीक है तुम उन्हें मुझे दे सकते हो, लेकिन उससे पहले तुम जाओ और उन दोनों को ठीक करो। ये कहते ही वो हान और चैन चैन की तरफ इशारा करता है, जो कि देखते हुए जियारोंग कह रहा था कि क्या तुम्हें क्या लगता है कि आखिर मैं कौन हूँ? क्या तुम सचमुच ये सोचते हो कि तुम मुझे कोई भी ऑर्डर दे सकते हो? तो लियोन कह रहा होता है, क्या तुम इससे खुश नहीं हो?
दूसरी तरफ ये सब देखते हुए वो जियारोंग काफी ज्यादा गुस्सा होता है और मनी मन कह रहा होता है, मैं एक प्रेस्टिजियस स्टेटस वाला ए रैंक का एक एल्केमिस्ट हूँ, आखिर एक छोटा सा बच्चा मुझे ऐसा ऑर्डर कैसे दे सकता है। और इसी के साथ वो हान और चेनजंग के पास चले जाता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, खैर मेरे पास कोई भी चॉइस नहीं है। इसी के साथ वो उन दोनों को कुछ पिल्स देता है, जहाँ पे वो ली उनसे कह रहा होता है, मेरा काम हो चुका है, अब टाइम आ चुका है कि तुम मुझे डिटॉक्सिफिकेशन मेथड बताओ। मैंने वो सब कुछ किया जो कि तुमने मांगा था और मैं तुम्हें फिर कभी भी मुझे ऑर्डर देने के लिए नहीं दूंगा। तो ये सुनते हुए लियोन उससे कह रहा होता है, अरे इसके बारे में ज्यादा मत सोचो, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि कितने लोगों ने मेरी ऑर्डर को पाने के लिए विनती की है, लेकिन मैंने उन लोगों को रिजेक्ट कर दिया था। खैर मैं शर्त लगाने के लिए तैयार हूँ कि तुम जल्द ही मेरी बात सुनते हुए काफी ज्यादा खुश हो जाओगे। तो ये सुनते हुए जियारोंग कह रहा होता है, क्या तुम मुझे ट्रिक करने की कोशिश कर रहे हो, आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। वैसे गाइस ली यून जियाओ के सजेशन के बाद जियारोंग ने तुरंत मेडिसिन ले लिया था, लेकिन अभी जियारोंग कह रहा होता है, क्या तुम मुझसे झूठ बोल रहे हो। तो लियोन उससे कह रहा होता है, आखिर मैं तुमसे झूठ क्यों बोलूंगा, तुम तो बस एक रैंक वन का एल्केमिस्ट हो, तो मैं तुमसे झूठ नहीं बोल सकता। इसी के साथ वो उस पेपर को उसे देता है, जहाँ पे उसे पकड़ते हुए जियारोंग कह रहा होता है कि क्या एक मियर रैंक वन एल्केमिस्ट, हर एक एल्केमिस्ट काफी ज्यादा ऑनरेबल और एक्सट्रीमली इन्फ्लुएंशियल होता है। और इसी के साथ वो मनी मन कह रहा होता है कि कमीना आखिर इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों है। और इसी के साथ वो उस पेपर को ओपन करता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है आखिर इसकी हिम्मत कैसे हुई। तभी वो उस पेपर में लिखे हुए चीज को देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है ये प्रिस्क्रिप्शन ये एब्सोल्युटली इनक्रेडिबल है। इसी के साथ वो मनीमन कह रहा होता है, ली यून जियाओ ने मुझसे झूठ नहीं बोला, ये नुस्खा सच में रिलायबल है। और इसी के साथ वो वहाँ से जाते हुए कह रहा होता है, जो कि मुझे वो चीज मिल चुका है जिसका मैंने वादा किया था, तो अब सब कुछ खत्म हो चुका है। और इसी के साथ वो मनीमन कह रहा होता है, मैं उस इंसल्ट को भूल जाऊंगा जो कि मुझे उस समय झेलना पड़ा था, वैसे भी मेरा ये लाइफ ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तभी ली यून अंदर जाते हुए कह रहा होता है, ये नुस्खा तुम्हारी बॉडी से हेलवाइंड स्टोन और ब्लड फ्लेम ऑर्चिड दोनों चीज को दूर कर सकता है, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के। हालांकि जब तुम्हारी बॉडी में टॉक्सिन फैल रहा था तो क्या हर बार जब तुम एल्केमी का प्रैक्टिस करते थे तो क्या तुम्हें अपनी स्पीड पावर कमजोर महसूस होती थी? मानो ये तुम्हारे सोल पावर के खत्म होने का साइन दिख रहा था। इसी के साथ वो दरवाजे में जाते हुए बैठ जाता है और कह रहा होता है, डिटेरिएशन ऑफ सोल पावर, उसकी भरपाई करना नॉर्मल कल्टीवेशन से हंड्रेड टाइम हार्ड है। हालांकि तुम थोड़ा टाइम के लिए ही इस टॉक्सिन के कांटेक्ट में आए थे, लेकिन तुम्हारे इस टैलेंट के साथ तुम्हें दोबारा एक रैंक वन का एल्केमिस्ट तक पहुंचने के लिए बहुत ही कम उम्मीद बची हुई है। हालांकि मैं तुम्हें इतना बड़ा झटका देने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, लेकिन तुम लकी हो क्योंकि वहाँ तक पहुँचने में तुम्हें बस पचास साल लगेंगे, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है। जहाँ पे वो मनी मन कहता है क्या प-, पचास साल, अगर मैं अनलकी हूँ तो मुझे अपनी बची हुई लाइफ में एडवांस्ड एल्केमी अप्रेंटिस बन के रह जाना होगा। इसके साथ वो कह रहा था कि क्या, तो तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? तो लियोन कह रहा होता है, मेरा मतलब ज्यादा नहीं है, मुझे अचानक ही पचास दिनों के अंदर ही तो मैं एक रियल रैंक वन का एल्केमिस्ट बनाने का तरीका पता चला है। तो ये सुनते हुए रॉन्ग और भी ज़्यादा हैरान होता है और कहते कि क्या फिफ्टी डेज़ आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल है? लगता है तुम ज़रूर झूठ बोल रहे होंगे। भले ही मेरी सोल पावर ये डिटेरियोरेट ना हो, लेकिन फिर भी ऐसा कोई भी तरीका नहीं है कि मैं पचास दिनों के अंदर ही रैंक वन का एल्केमिस्ट बन पाऊँ। और मैं कभी भी रिस्क लेके उस हेलवाइन स्टोन का यूज़ नहीं करता। तो लियोन कह रहा होता है, आखिर तुम क्या सोचते हो कि तुम क्या हो? क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हें पागल बनाना ये मेरे टाइम के लायक है? यह सुनते हुए रॉन्ग और भी ज़्यादा हैरान होता है। जहाँ पे उसकी बातों को सोचते हुए मनी मन कह रहा होता है, ली यूनजियाओ के वर्ड्स ये काफ़ी ज़्यादा सस्पिशियस है, लेकिन एक एल्केमिस्ट बनना ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा टेम्पटेशन की बात है, तो मैं इसे कैसे छोड़ सकता हूँ? इसी के साथ वो कह रहा होता है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं अभी बहुत ही ज़्यादा चौंक गया था। क्या आपने सच में मेरे लिए पचास दिनों के अंदर अपनी सोल पावर को फिर से रिकवर करने का कोई तरीका ढूंढा है? तो ये सुनते हुए लियोन कह रहा होता है, ना सिर्फ़ सोल पावर को रिकवर करने का तरीका, बल्कि तुम इससे एक रियल वन का एल्केमिस्ट भी बन सकते हो। तो जिया रोंग कह रहा होता है, आखिर आपकी मदद के लिए मुझे क्या करना होगा? तो लियोन उससे कहता है, मेरे सर्वेंट बन जाओ। जो कि सुनते हुए जिया रोंग काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है और कह रहा होता है, ये सब बेतुका है, तुम बस एक एरोगेंट किड हो और तुम कुछ भी नहीं जानते हो, और फिर भी तुम मुझे रैंक वन का एल्केमिस्ट बनने के लिए अपना नौकर बनाना चाहते हो, ऐसा कभी नहीं होगा। तो ये सुनते हुए लियोन उससे कह रहा होता है, क्या तुमने सचमुच ये सोचा कि तुम मेरे सर्वेंट बनने के लायक हो? मैं तो बस ये कह रहा था कि तुम सिर्फ़ पचास दिनों के लिए मेरे सर्वेंट बनोगे और एक बार जब ये पचास दिन बीत जाए तो तुम आज़ाद हो जाओगे। ये देखते हुए जिया रोंग बहुत ही ज़्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो एक अजीब से चेहरा बनाते हुए मनी मन कह रहा होता है, ये लड़का ये दिखावा नहीं कर रहा है, ऐसा लगता है कि जैसे ये बिल्कुल सच कह रहा है कि मैं उसका नौकर बनने के लायक नहीं हूँ। आखिर ये कैसी सिचुएशन है? आखिर इसकी नज़र ये कैसी है? मुझे अजीब फील हो रहा है। क्या ये एक पागल है? लेकिन एक पागल सिर्फ़ एक ही नज़र में मेरे प्रॉब्लम्स को कैसे पहचान सकता है और उन प्रॉब्लम का इलाज कैसे कर सकता है? यहाँ तक कि मैंने इलाज के लिए पूरे एल्केमिस्ट एसोसिएशन की जांच की, लेकिन मुझे कुछ भी नहीं मिला। ये कहते हुए वो बहुत सारी बातें अपने दिमाग में सोचने लगता है। तभी लियोन उससे कह रहा होता है, क्या तुम्हें मेरे सर्वेंट बनने से दिक्कत हो रही है? तो जिया रोंग कह रहा होता है, बिल्कुल, मुझे ऐसा दिक्कत आएगी ही, आखिर मैं एक बच्चे का सर्वेंट कैसे बन सकता हूँ? तभी हम देखते हैं कि लियोन उसे काफ़ी बुरी तरीके से देखने लगता है और इसी के साथ हम देखते हैं कि जिया रोंग के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, आखिर ये सब क्या चल रहा है, आखिर ये क्या कर रहा है ये बच्चा, इसके पास इतनी पावरफुल और क्रशिंग प्रेशर कैसे हो सकती है, आखिर लड़का है कौन? इसी के साथ वो डरने लगता है, वो कांपते हुए मनी मन कह रहा होता है, मुझे डर लग रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा भयानक है, मेरी सोल पर इतनी ज़बरदस्त प्रेशर डाली गई है, अगर वो चाहे तो वो किसी भी समय मुझे मार सकता है। तभी लियोन उससे कह रहा होता है, मैं तुम्हें तीन बार सांस लेने का टाइम दूंगा, क्या तुम मेरे ऑफर को एक्सेप्ट करोगे या फिर नहीं? तो उसी तरफ ये सब देखते हुए जियारोंग बहुत ही ज्यादा परेशान होता है, जहाँ पे मनी मन कह रहा होता है क्या मैं इसे एक्सेप्ट करूँ या फिर नहीं। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो एक मौका है कि मैं टॉप पर पहुंच सकता हूँ, और अगर मैं ऐसा नहीं करता तो मैं जिंदगी भर इसके लिए पछतावा करूंगा। और इसी के साथ वो झुकते हुए कह रहा होता है हाँ मैं ये करने के लिए तैयार हूँ। तो लियोन उससे कह रहा होता है तुम्हारा डिसीजन इतना भी ज्यादा खराब नहीं है, तुम्हें बाद में एहसास होगा कि तुम कितने ज्यादा लकी थे, तुमने यहाँ पे सही चॉइस चुना है। इसी के साथ वो उसे एक पेपर देता है और कह रहा होता है इस पेपर पर दिए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए कल्टीवेट करो। अगर तुम पचास दिनों के अंदर एक एल्केमिस्ट नहीं बनते हो तो इसका मतलब तुम में एप्टीट्यूड की कमी है और इसका मतलब कि तुम मेरे नौकर बनने के लायक नहीं हो, और अगर ऐसा है तो तुम्हें मुझसे दोबारा मिलने की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जियारोंग उस नुस्खा को देखने लगता है, जहाँ पे उसे देखते हुए काफी ज्यादा हैरान होता है और कह रहा होता है सोल कल्टीवेशन आर्ट, ये सच में सोल कल्टीवेशन आर्ट है। तो लियोन उससे कह रहा होता है ये सभी सोल कल्टीवेशन टेक्निक्स में से सबसे ज्यादा बेकार कल्टीवेशन टेक्निक है, लेकिन ये अभी भी तुम्हारे लिए पचास दिनों के अंदर पूरी तरीके से रैंक वन तक पहुंचने में काफी है। ये देखते हुए जियारोंग हैंग हो जाता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है मास्टर, तो लियोन कहता है तुम बस मुझे मास्टर यून कहो, और जब तक तुम मेरे साथ अच्छे से बिहेव करोगे तो मैं तुम्हें रिवॉर्ड देते समय कंजूसी नहीं करूंगा। और ठीक है अब तुम यहाँ से जा सकते हो, अगर किसी भी चीज की जरूरत होगी तो मैं एल्केमिस्ट एसोसिएशन में तुम्हें ढूंढने के लिए आऊंगा। जो कि सुनते हुए जियारोंग उसके सामने झुक जाता है और इसी के साथ हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम जियारोंग को देखते हैं जो कि आगे बढ़ते हुए मनीमन कह रहा होता है एक एल्केमिस्ट के कल्टीवेशन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा उसकी सोल पावर को नरिश करना है। हालांकि ऑर्डिनरी एल्केमिस्ट इसे सिर्फ कॉन्टेस्ट क्राफ्टिंग के जरिए बहुत ही स्लो स्पीड से बढ़ा सकता है, लेकिन लेजेंड्स कहते हैं कि सोल पावर को डायरेक्टली रिफाइन किया जा सकता है और इसके कई सारे मेथड्स भी है, लेकिन इन मेथड्स को कुछ ही क्लासेस में डिस्क्राइब किया गया है और ये बस एक सीक्रेट था, किसी को भी नहीं पता कि वो एग्जिस्ट करती है या फिर नहीं। इसी के साथ हम जियारोंग को देखते हैं जो कि मनीमन कह रहा होता है, जहाँ भी मनीमन कह रहा होता है मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि मेरे हाथ में कुछ ऐसा आएगा, लेकिन फाइनली मुझे समझ में आ चुका है कि आखिर में क्यों कांप रहा था। उसने जरूर मुझ पर दी लेजेंडरी सोल डेमेंटिक टेक्निक का यूज किया होगा। वैसे भी एक ऑर्डिनरी बच्चा इतना स्ट्रॉन्ग सोल प्रेशर कैसे पोजेस कर सकता है? और इसी के साथ उसने मुझे प्रीसियस सोल कल्टीवेटिंग टेक्निक दी, वो भी ऐसे दी जैसे कि मानो ये सड़क पर पड़ी हुई थी। यहाँ तक कि पूरे तियानशु स्टेट में, यहाँ तक कि पूरे के पूरे इंपीरियल प्लेस में उसके जैसा जेनेरियस कोई भी नहीं है। ये कहते ही वो काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। जहाँ पे मनीमन कहता है किसी भी केस में इस सोल कल्टीवेटिंग टेक्निक के साथ इस सालों तक उसका स्लेव बने रहने में कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं सच में समझ नहीं पा रहा हूँ कि आखिर यंग मास्टर यून सच में है कौन। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम ली यून को देखते हैं जो कि अपने कमरे में बैठा हुआ होता है और इसी के साथ हम हान और चेन झाओ को देखते हैं जो कि एक अजीब तरीके से सोए हुए होते हैं। पता नहीं कि आखिर यहाँ पे क्या चल रहा है। खैर हम दूसरी तरफ ली यून को देखते हैं जो कि कल्टीवेट करने के लिए बैठा हुआ होता है और मनीमन कहता है रीइंकार्नेट होने के बाद मेरी सोल पावर ये एक रैंक वन के एल्केमिस्ट से भी बहुत ही ज्यादा कम है। और इसी के साथ मैंने जियारोंग को डराने के लिए सोल डिवेंटिंग टेक्निक का यूज किया था, जिसकी वजह से मैंने काफी सारे सोल पावर को खो दिया। लेकिन मेरे रिबर्थ के बाद इस जनरेशन में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बनना ये बिल्कुल नॉर्मल बात होगी। मैं सिर्फ यहाँ पे नहीं रुक सकता, मैं लेजेंड्स के रियल्म को तोड़ के अपने पिछले लाइफ के एग्जिस्टेंस को भी सरपास करना चाहता हूँ। और ये कल्टीवेशन जो कि मैं अभी यूज कर रहा हूँ, ये एक सोल कल्टीवेशन टेक्निक है जो कि मैंने अपने मरने से पहले तियानदेंग माउंटेन में डिस्कवर किया था और इसे डिवाइन सोल एक्सपेंशन टेक्निक कहा जाता है। इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके चारों ओर एक फॉर्मेशन क्रिएट होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है ये सोल कल्टीवेशन टेक्निक अनसुनी थी और इसमें रिकॉर्डेड मेथड ये किसी के भी इमेजिनेशन से ऊपर थी। और इसी के साथ मेरी सोल का रिबॉर्न का इससे कुछ ना कुछ लेना देना होगा। जब मुझे अपने पिछले लाइफ की मेमोरीज फिर से मिली थी तो मेरे माइंड के अंदर एक डिवाइन टेक्निक की आवाज आई थी। खैर अगर मैं इस डिवाइन सोल एक्सपेंशन टेक्निक को सक्सेसफुली प्रैक्टिस करूं तो मेरी सोल पावर बहुत ही टेरिफाइंग स्पीड से रिकवर हो जाएगी। तो क्या ली यून इस बिग बॉडी के साथ स्ट्रॉन्ग बन पाएगा और क्या वो अपने पास्ट लाइफ की लिमिट को तोड़ के इस दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बीइंग बन पाएगा? जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे नेक्स्ट एपिसोड को देख सके। और वैसे हाँ, आप कमेंट सेक्शन में ये बता देना कि आपको ये सीरीज कैसी लगी। और हाँ, अगर इस सीरीज में थोड़ा सा भी सपोर्ट आए तो मैं सीरीज को पूरा कंटिन्यू करूंगा। इसमें टोटल 300 से ज्यादा चैप्टर है, तो मैं उन सभी को कवर करूंगा। बस मुझे आप लोगों के सपोर्ट की जरूरत है। हाँ, मुझे ये सीरीज बेस्ट लगी है, मैं इसे पूरा का पूरा कंप्लीट करूंगा। खैर मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।